तो लीजिए सुनिए शरत चंद्र चट्टोपाध्याय जी का लोकप्रिय HINDI UPNYAS ब्राह्मण की बेटी। मोहल्ले में फेरा लगाने के बाद रासमणि दोपहर के समय घर लौट रही थी। दस बारह साल की पोती भी उनके आगे आगे चल रही थी। गांव की संकरी पगडंडी पर एक बकरी का बच्चा पड़ा सो रहा था। सामने नजर पड़ते ही वह पोती से चीख कर बोली, अरे ओ छोरी, रस्सी मत लांगना। अरे लांग गई, आसमान की ओर देखकर चल रही है, दिखता नहीं बकरी बंधी है। पोती बोली, बकरी तो सो रही है दादी माँ। सो रही है? सो रही है तो दोष नहीं लगेगा। अरे शनि मंगलवार को तो इस तरह रस्सी लांग गई। इससे क्या होता है दादी माँ? क्या होता है मुंह जली, ब्राह्मण के घर की नौ दस साल की बुढ़ी लड़की अभी तक इतना नहीं सीखा कि बकरी की रस्सी लांगनी नहीं चाहिए, ऊपर से कहती है क्या होता है। नहीं बेटी, इन लोगों के बकरी पालने के कारण इंसान का क्या रास्ते पे चलना भी कठिन हो गया। मंगलवार के दिन भरी दोपहर में और यह लड़की रस्सी लांग गई, क्यों? अरे पथ पर बकरी ही क्यों बांधी है? मैं कहती हूँ क्या उनके घर में बच्चे नहीं हैं? क्या उनका कोई बुरा नहीं होता? अचानक उनकी नज़र बारह तेरह साल की एक नीची जाति की लड़की पर पड़ी। वह व्याकुल होकर अपने बकरी के बच्चे को ले जाने आई थी। तब अनुपस्थित को छोड़कर वो उपस्थित के पीछे पड़ गई। तीखी आवाज में बोली, तुम कौन हो? मौत और क्या बिल्कुल पास से जा रही है? आंखों से दिखाई नहीं देता। मैं कहती हूँ अपना आंचल मेरी पोती से भिड़ा ही दिया तूने। वह लड़की डर कर सहमती हुई बोली, नहीं माँ जी, मैं तो यहाँ से जा रही थी। रासमणि अपना चेहरा बिगाड़ कर बोली, यहाँ से जा रही है? तुझे यहाँ से जाने की क्या जरूरत है? यह बकरी तेरी है, मैं पूछती हूँ कौन सी जाति की है? हम नीची जाति है माँ जी। नीची जाति और इस समय छू दिया, अब तो इसे नहाना पड़ेगा। उसकी पोती बोली, उसने मुझे नहीं छुआ दादी माँ। चुप रह मुँह जली, मैंने देखा उसका आंचल तुझे छू कर गया। जा जा इसी समय तालाब से डुबकी मार लगाकर मर जा, जा डुबकी मारकर घर में घुसना। नहीं, जाति तो रही ही नहीं, छोटे लोग बहुत बड़े बन गए हैं। देवता ब्राह्मण को तो कुछ समझते ही नहीं। नीच मोहल्ला छोड़कर ब्राह्मण के मोहल्ले में बकरी बांधने आई है। रासमणि ने धमकाया। उस लड़की का डर और शर्म के कारण बुरा हाल था। वह बकरी के बच्चे को गोद में उठाकर बोली, माँ जी मैंने नहीं छुआ। नहीं छुआ तो इस मोहल्ले में आई क्यों? वह लड़की पास ही किसी अदृश्य घर की ओर हाथ से इशारा करके बोली, पंडित जी ने हमें उस गली के किनारे रहने के लिए जगह दी है। माँ और मुझे दादाजी ने घर से निकाल दिया है ना। जो कोई भी हो और कारण कुछ भी हो, किसी की दुर्गति का इतिहास रासमणि के क्रुद्ध हृदय को प्रफुल्लित कर गया और यह खबर विस्तार पूर्वक सुनने के लिए उन्होंने कौतूहलवश प्रश्न पूछा। मैं पूछती हूँ कब निकाला? परसों रात को माँ जी।
ओ, तू एक कोड़ी दूल्हे की बेटी है क्या? क्या बात है, एक कोड़ी के मरते ही बुढ़े ने तुम्हें निकाल दिया। छोटी जाति के मुंह में आग और फिर उन्होंने निकाल दिया, इसलिए क्या तू ब्राह्मणों के मोहल्ले में आकर रहेगी? तुम लोगों की तो हिम्मत कम नहीं। कौन लाया तेरी माँ को? रामतनु का दामाद? नहीं तो ऐसी विद्या और किसमें है? घर जमाई है, घर जमाई की तरह रहे। नहीं, ससुर की संपत्ति मिल गई तो क्या मोहल्ले में डोम चमार सबको बसाएगा? यह कहकर रासमणि ने पुकारा, संध्या, ओ संध्या, घर में है क्या? छोटी सी जमीन के उस पार रामतनु के घर की खिड़की थी। उनकी पुकार सुनकर उस खिड़की के द्वार खोलकर एक 19-20 साल की सुंदर सी लड़की चेहरा बाहर निकालकर बोली, कौन है? ओ दादी माँ, क्या हुआ? कहते कहते वह बाहर आ गई। रासमणि बोली, तेरे पिता की बुद्धि को क्या हुआ? तेरे नाना जी रामतनु कुलीन जाति और उनके घर की दीवार के नीचे आज नीची जाति के लोग रह रहे हैं। कितनी घृणा की बात है बेटी। यह कहकर मुंह पर हाथ रखकर बोली, जरा अपनी माँ को तो बुला, वह क्या करेगी देखती हूँ। नहीं तो चटर्जी दादा से जाकर मिलना पड़ेगा, वो तो जमींदार है, नामी बड़ा आदमी है। वो क्या कहते हैं ना, एक बार पता तो चले। संध्या चौंक कर बोली, क्यों, क्या हुआ दादी माँ? अपनी माँ को तो बुला, उसे बताती हूँ क्या हुआ। यह कहकर अपनी पोती की ओर इशारा करके बोली, आज मंगलवार की दोपहर में यह लड़की बकरी की लस्सी रस्सी लांग गई और उस नीच छोकरी ने आंचल घुमाकर उसे छू भी दिया। संध्या ने उस लड़की से पूछा, तूने छुआ? वह बेचारी तो तब भी उस बकरी के बच्चे को छाती से चिपकाए एक और खड़ी थी। रोनी आवाज में बोली, नहीं दीदी। रासमणि की पोती भी साथ साथ कहने लगी, नहीं संध्या दीदी, उसने मुझे नहीं छुआ, वह तो यहाँ से। मगर उसकी दादी की हुंकार से बात वहीं तक रह गई। फिर मना कर रही है, चल पहले घर चल, वहां जाकर दिखाती हूँ छुआ है कि नहीं। संध्या ने हंसकर कहा, जबरन नहलाओगी तो वह बेचारी और क्या कहेगी दादी माँ। और उसकी हंसी से रासमणि जल बुन गई। बोली, जबरदस्ती करूं या ना करूं यह मैं समझूंगी, मगर तेरे पिता का यह कैसा व्यवहार है? कौन सा कुलीन व्यक्ति घर में नीची जाति को घुसाता है बता? लोग तो वैसे ही कह देते हैं नीची जाति, और उस नीची जाति को ब्राह्मणों के मोहल्ले में ले आए। अरे मैं पूछती हूँ, घर जमाई है तो घर जमाई की तरह क्यों नहीं रहता? पिता के संबंध में अपमानजनक बातें सुनकर गुस्से से संध्या का चेहरा लाल हो गया। उसने भी कठोरता से उत्तर दे दिया, मेरे पिता ने किसी पराए घर में छोटी जाति को नहीं रखा दादी माँ, ठीक समझकर अपनी जगह में आश्रय दिया है। इससे तुम्हें क्यों जलन हो रही है? मुझे जलन क्यों हो रही है? क्यों जलन हो रही है देखेगी तू? जाऊं एक बार चटर्जी भैया के पास, बता दूं जाकर।
ठीक है, जाकर बता दो। पिताजी ने उनके घर में तो छोटी जाति को नहीं रखा। वे बड़े आदमी हैं तो क्या मेरे पिता का सिर काट लेंगे? ओहो, जितना बड़ा मुँह नहीं, उतनी बड़ी बात। वो तो कुछ है ही नहीं, गोलक चटर्जी। तेरा बाप शायद उन्हें अभी तक पहचानता नहीं, ठीक है ना? हंगामा सुनकर जगदारती बाहर आ गई। उन्हें देखते ही रासमणी आग की तरह जल उठी। चीख कर सारे मोहल्ले को चौंकाते हुए बोली, सुन जग्गो, अपनी बुद्धिमती बेटी के साहस के विषय में तो सुन। लिखना पढ़ना सिखा रही है ना? कहती है, गोलक चटर्जी मेरे पिता का सिर काट लेगा। कहती है अच्छा किया, अपने घर में छोटी जाति को रखा, किसी के बाप दादा की ज़मीन पर तो नहीं रखा। ऐसे बहुत बड़े आदमी देखे हैं, जो जो कर सकता है करे। सुन सुन जरा अपनी बेटी की बातें सुन तो। जगधारती विस्मित और कुपित होकर पूछने लगी, तूने यह सब कहा? मैंने इस तरह से तो नहीं कहा, संध्या सिर हिलाकर बोली। रासमणि उसके चेहरे के सामने हाथ हिलाकर गरज कर बोली, नहीं नहीं कहा, ये सब साक्षी हैं। और अगले ही पल अपनी आवाज़ को बड़ी कुशलतापूर्वक सातवें सुर से पहले पर लाकर जगतधारती को संबोधित करती हुई बोली, बेटी, मैं तो बस इतना ही कह रही थी कि मंगलवार की भरी दोपहर में मेरी पोती बकरी की रस्सी लांग गई। इसलिए मैंने कहा, ओहो, किसने रास्ते पर बकरी बाँध दी है? यही सुनकर वह लड़की दौड़ते हुए आई और अपना आंचल घुमाकर मेरी पोती के मुँह पर दे मारा। बोली, पंडित जी की जगह में बकरी बांधी है, तुम कहने वाली कौन हो? इसलिए बेटी, तुम्हारी बेटी को बुलाकर सिर्फ़ इतना ही कहा कि बेटी, अब इस छोटी सी लड़की को नहाना पड़ेगा, भरी दोपहर में बकरी की रस्सी जो लांग गई। और तेरे पिता ने इन्हें यह रखना ही है तो इन्हें बकरी ठीक जगह पर बांधने को कह दो। छोटी जाति तो इन विचारों को नहीं जानती। चटर्जी भैया बूढ़े व्यक्ति हैं, यहीं से तो आना जाना करते हैं, यह सब देखकर गुस्से में ना आ जाएँगे। बस इतना इतना सुनकर तुम्हारी बेटी ने बस मारा ही नहीं, बकर बाकी सब कुछ नहीं छोड़ा। कहती है, जा जा अपने चटर्जी भैया को बुला ला, उस जैसे बड़े आदमी मैंने बहुत देखे। उसके बाप के घर में जब छोटी जाति को घुसाएँगे तब कहे, वह कहेंगे, अब तुम ही बताओ बेटी, यह सब एक लड़की के मुँह ठीक लगता है? जगत धारती आग की तरह लपक कर बोली, तूने कहा यह सब? इतनी देर से संध्या विस्मय से रासमणि को देख रही थी। माँ की आवाज़ सुनकर चौकी, गर्दन घुमाकर सिर्फ़ ना कहा। नहीं कहा? नहीं कहा तो क्या मौसी झूठ बोल रही है? हाँ बेटी, जरा पूछना अपनी बेटी से। एक पल चुप रहकर बेटी ने उत्तर दिया, मैं नहीं जानती माँ कौन झूठा है, मगर तुम्हें अगर अपनी बेटी से ज़्यादा इस मुँह बोली मौसी पर विश्वास है तो ठीक है।
यह कहकर दूसरे प्रश्न से पहले ही तेज़ी से भीतर चली गई। दोनों आँखें फाड़े उस ओर देखती ही रही और अवसर देख वह लड़की भी अपनी बकरी के साथ वहाँ से चली गई। रासमणी बोली, देखा जग्गो अपनी बेटी का तेज, सुनी बात उसकी, कहती है मुँह बोली मौसी, कुलीन की बेटी है ना, अगर विवाह हो जाता तो इस उम्र में पाँच छह बच्चों की माँ होती, मुँह बोली मौसी, सुना? जगतधारती चुप रही और रासमणी भी थोड़ी देर चुप रहकर बोली, अरे ओ जग्गो, मैंने सुना है कि अमत चकती के बेटे को तू अभी भी अपने घर आने देती है, क्या यह सच है? जगद्धारती मन ही मन शंकित हो उठी। रासमणी कहने लगी, मेरा तो उस दिन पुलिन की माँ से झगड़ा हो गया, मैंने तो कह दिया वह जगद्धारती है, कोई और नहीं, हरिहर की पोती रामतनु की बेटी। जो लोग कायस्थ के घर तक में पैर नहीं रखते वो लोग उस मलेच के लड़के को अपने घर आने देंगे, तुम क्या बक रही हो? अपनी हितेशी का दर्द देख शर्माकर जगद्धारती रूखी हँसी हंसकर बोली, तुमने ठीक कहा मौसी, मगर बात ऐसी है ना मौसी, बचपन से ही उसका आना जाना है, मुझे चाची चाची कहते उसका गला सूखता है, इसलिए भूले भटके अगर आ भी जाता है तो कह नहीं सकती कि अरुण तुम मेरे घर मत आओ, माँ बाप तो है नहीं, दया आ जाती है उसे देखकर। ऐसे दया के मुंह में आग। रासमणी पहले तो चौंकी और फिर क्रोधित होकर बोली। अचानक क्रोध बहुत ऊंची सीढ़ी पर चढ़ गया और उसी हिसाब से आवाज ऊंची करके रासमणी बोली, इस लड़के को क्या तुम सीधा समझती हो? ऐसा कमीना आदमी कोई दूसरा नहीं होगा। चटर्जी भैया है जमींदार, उन्होंने खुद उस लड़के को बुलाकर कहा था, अरुण पैसों का लालच नदी में बहाकर घर में बैठ, विलायत मत जा। मगर उस छोकरे ने क्या मानी उनकी बात? इतने बड़े सम्मानित व्यक्ति का सम्मान रखा, उल्टा विलायत जाते समय उसने मजाक उड़ाकर कहा था, विलायत जाकर मेरी जाति जाए कोई बात नहीं, मगर गोलक चटर्जी की तरह विलायत में भेड़ बकरी निर्यात करके रुपया कमाना नहीं चाहता। समाज के सिर पर चढ़कर लोगों की जाति खराब करता नहीं घूम सकता। ओह, मैं अगर वहां होती तो जग्गो झाड़ू मारकर उस लड़के का मुंह सीधा कर देती। जो गोलक चटर्जी भात खाने के बाद भी गोबर से मुंह धोता है उसे उसे मगर मगर अरुण तो किसी की निंदा नहीं करता मौसी, जगतधारती विनीत स्वर में बोली। तो क्या मैं झूठ बोल रही हूँ चटर्जी भैया? क्या नहीं नहीं, वो क्यों कहेंगे, मगर लोग बहुत सी बातें बना देते हैं। यह तू क्या कह रही है जग्गू, लोगों को क्या कोई और काम नहीं जो बातें बनाते फिरेंगे? ठीक है, फिर विलायत जाकर कौन सा तीर चला लिया? सीख आया किसान की विद्या, सुनकर तो हंसी ना रुकती है। चक्रवर्ती हो या कुछ और, है तो ब्राह्मण का बेटा, अपने देश में क्या किसान नहीं? अब क्या तू जाएगी हल लेकर हल चलाने, मौत ना आती। उनकी आवाज़ धीरे धीरे तेज हो रही थी। गंध पाकर कहीं मोहल्ले की समझदार मधुमक्खियां ना आ जाएं, इस डर से जगद्धारती ने धीरे से कहा, मगर खड़ी क्यों हो, चलो ना भीतर चलकर बैठो मौसी।
नहीं बेटी, शाम होने को आई, अब ना बैठूंगी। और फिर इसे भी तो नहला धुला कर घर में ले जाना है। वह लड़की शायद भाग गई। हाँ दादी माँ, जब आप लोग बातें कर रहे थे भाग गई, मगर उसने मुझे नहीं छुआ। फिर मना कर रही है? मगर जग्गो एक बात कहती हूँ, मोहल्ले में छोटी जाति को मत रखो, दामाद से कहना। जरूर कहूँगी मौसी, मैं कल ही उन्हें दूर भगा दूंगी और उनके रहने पर हमारे तालाब का घाट पानी से भरा रहेगा और उस पानी में से हमें भी तो चलना पड़ेगा। अब तू ही बता बेटी, ऐसा हुआ तो जाति कहाँ बचेगी? मैं भी तो यहाँ कह, यही कह रही थी, मगर आजकल के लड़के लड़कियाँ कुछ मानना ही नहीं चाहते। इसलिए तो उस दिन चटर्जी भैया सुनकर अवाक होकर बोले, रासू, हमारे जगतधारती की बेटी को क्या उसका पिता पढ़ना लिखाना सिखा रहा है? अरे वो क्या कह रहे हैं ना, मना कर दे मना कर दे, लड़कियां पढ़ लिख कर बिल्कुल ही बर्बाद हो जाएंगी। सुनकर जगतधारती बहुत डर गई। बोली, चटर्जी मामा ऐसा कह रहे थे? क्यों नहीं कहेगा, वह तो समाज का सिर है, गांव का जमींदार, उसके कानों से कौन सी बात बची रहती है बता? मेरी ही बात लो, बुढ़िया हो गई, पढ़ाई लिखाई को नहीं मानती, मगर किस शास्त्र के विषय में नहीं जानती बता? किसी के बाप की हिम्मत है जो यह कहे राशि ब्राह्मणी ने यह काम शास्त्र के विरुद्ध किया। यह देख देख, जैसे ही इस लड़की ने बकरी की रस्सी लांगी, मैं शिरा कर बोली ना, अरे छोकरी तूने यह क्या किया? आज मंगलवार है, कोई पंडित बताए कि इसमें कोई दोष नहीं। ऐसा हो ही नहीं सकता बेटी, हो ही नहीं सकता। अपने माता पिता से शिक्षा मिली थी, मगर बुला अपनी जरा लिखी पढ़ी बेटी को, वो क्या कहती है? जगतधारती चुपचाप गलती मानते हुए बोली, थोड़ी देर और बैठो ना मौसी। नहीं बेटी, देर हो गई, फिर कभी आऊंगी। अरे ओ खेदी, चल घर। यह कहकर पोती के आगे आगे करके कुछ कदम चलकर अचानक लौट कर बोली, जग्गो ऐसा लड़का हाथ से क्यों जाने दिया बता? हाथ से जाने वाली बात नहीं थी, उसका घर बार नहीं था, उम्र भी ज़्यादा थी, तुम्हारे दामाद को ठीक नहीं लगा। रासमणि विस्मित ही खड़ी रही। बोली, लो सुन लो बात जरा, उसका घर बार नहीं था, तुम्हारा तो है, तेरी तो बस यही एक औलाद है, तुझे किस बात की चिंता? एक बेटी है, अगर घर जमाई मिल जाए तो इससे अच्छी बात क्या होगी? और उम्र, कुलीन परिवार के बेटे की चालीस बयालीस साल उम्र भी कोई ज़्यादा उम्र होती है? फिर अपनी बेटी की उम्र भी तो देख, और ज़्यादा दिन घर रखोगी तो विवाह कब करेगी? अंत में क्या छोटी बुआ की तरह कुंवारी ही बूढ़ी हो जाएगी? जगतधारती ने लज्जित भाव से कहा, मैं भी तो यही कहती हूँ मासी, मगर उसके पिता। बात पूरी होने देने का धैर्य रासमणि में नहीं था। आग की तरह भभक कर बोली, लड़की का पिता क्यों नहीं कहेगा? और उसके खुद की जैसे बहुत जमीन जायदाद थी। तुम लोगों की बात सुनकर तो हंसी आती है। और फिर अरुण के घर पर दिन रात उठना बैठना गाना बजाना, अरे सुना है वो कभी एक ही चलता है। ऐसी बातें वह नहीं करेगा तो क्या चटर्जी भैया करेंगे? हद कर दी जग्गो तूने। मगर मैं इतना कह देती हूँ बेटी, घर वर जब मिल रहा है तो ज़्यादा देर करके अंत में लोभ के कारण सब कुछ हाथ से ना निकल जाए। तेरी छोटी बुआ गुलाबी कुंवारी ही मर गई थी, तेरे पिता की दो बड़ी बुआओं का विवाह भी नहीं हुआ था।
तेरा विवाह भी समय पर नहीं होता अगर तेरे माता पिता काशी नहीं जाते। समधी काशीवासी थे, कुछ भी तो नहीं था। दामाद स्कूल में पढ़ रहा था, घर वर मिलते ही चट विवाह करके बेटी दामाद लेकर अपने गांव लौट आए, कहीं विघ्न ना आ जाए इसलिए विवाह से पहले किसी को बताया तक नहीं। और यह अच्छा भी किया, नहीं तो विवाह हो भी पाता या नहीं किसे पता। अरे खेदी, चल अब, जयराम मुखर्जी का पोता, उसका घर बार, उसकी उम्र, उसका रंग, आगे आगे ना जाने क्या क्या सुनने को मिलेगा। चल अब देर मत कर, कपड़े धोने में, शाम की धूपबत्ती करने में समय लगता है और आज रात का पहला पहर बीत जाएगा। मगर मैं फिर कहती हूँ, क्रिश्चियन को घर में घुसने देना, लड़की से हंसी मजाक करने देना अच्छी बात नहीं। बात अगर फैल गई तो लड़की के लिए पात्र मिलना कठिन हो जाएगा। अरे खेदी, अब चल भी, बातें सुनने में तो तू मस्त हो जाती है, हिलना भी नहीं चाहती। बक बक करती हुई अपनी पोती को आगे करके रासमणि प्रस्थान कर रही थी। जगद्धात्री शंकित सी विस्मय से उस ओर देख रही थी कि अचानक जैसे होश आया। बोली, खेदी थोड़ा रुकना बेटी, कल खेत में से एक टोकरी बैगन और कच्चे घिया लाए थे, तू कुछ बैगन और घी अपने साथ ले जा, मैं भी लाए देती हूँ। यह कहकर वो जल्दी से घर के भीतर जाने लगी। रासमणि रोमांचित होकर बोली, अच्छा यह क्या बैगन की पहली फसल है? कहकर पल भर में ही आवाज़ धीमी करके पोती से बोली, अरे मुजली, ठूठ की तरह खड़ी क्यों है, साथ जा। और अगले ही पल उसे पीछे से आवाज़ देकर बोली, जल्दी आना, तब तक मैं आगे बढ़ती हूँ। सामने बरामदे में बैठी संध्या एकाग्र मन से कुछ सिल रही थी। पूजा समाप्त करके जगद्धात्री वापस आई। एक पल तक बेटी की ओर देखती ही रही और फिर बोली, सुबह से क्या सिलाई कर रही हो संध्या? दोपहर हो गई है, नहाना खाना नहीं है क्या? परसों तो दवा खाई थी और अब खाली पेट रही तो पित्त ना हो जाएगा। संध्या हाथ से धागा तोड़ती हुई बोली, मगर पिताजी तो अभी तक नहीं आए। जानती हूँ, बिना पैसे की चिकित्सा में और कितना समय लगेगा नहीं जानती, फिर मैं तो हूँ, तुझे उपवास करने की क्या जरूरत है। संध्या चुपचाप अपना काम करने लगी, कोई जवाब नहीं दिया। माँ ने प्रश्न किया, क्या सिलाई कर रही है? बस दो बटन और लगाने हैं। जानती हूँ बेटी, जानती हूँ, नहीं तो मैं पूछती मेरी साड़ी अलग क्यों रख दी, मगर इतना भी क्या पिता का लाड़ करना, जैसे धरती पर और किसी के पिता ही नहीं है। कहाँ एक बटन नहीं है, कहाँ से धोती फट गई है, किस कपड़े में जरा सा दाग लग गया है, जूतों में कहाँ क्या हुआ है, दिन रात बस इन्हीं चक्करों में। इसके अलावा जैसे दुनिया में तेरा कोई और काम ही नहीं है। संध्या ने चेहरा उठाया, हंसकर बोली, पिताजी को तो यह सब दिखाई नहीं देता ना माँ।
उत्तर सुनकर माँ खुश नहीं हुई, बोली, दिखेगा कैसे? बेकार की डॉक्टरी के समय से समय मिले तब ना। अच्छा वह डोम औरतें कहाँ गई या नहीं? नहीं जाती तो क्या करती माँ? मगर गई भी तो कब? छूकर जाती नष्ट करके। उसके बाद फिर सुई में धागा डाल रही हो, उठोगी कि नहीं? तुम चलो मैं मैं अभी आती हूँ। अपना बीमार शरीर लेकर तुझे जो करना है कर। तुम दोनों के साथ भौंक कर तो मेरा सिर गर्म हो गया। इस घर में अब मेरी ज़रूरत नहीं है। अब मैं अपनी सास के पास काशी जाकर रहूँगी। बस साफ साफ बता देती हूँ। यह कहकर क्रोध में भरकर जगदारती पीतल का कलश उठाकर तालाब की ओर चली गई। संध्या सिर झुकाए मुस्कुराई। माँ की बातों का जवाब नहीं देती। उसका सिलाई का काम समाप्त हो गया। सुई धागा समेटकर साबुन के बक्से में रखकर उठने ही वाली थी कि अपने पिता की आवाज़ सुनकर चौंकी। वो हमेशा व्यस्त रहते हैं। अभी अभी घर आए हैं। एक हाथ में होम्योपैथी दवाई का डिब्बा और दूसरे हाथ में कुछ डॉक्टरी पुस्तकें। बेटी को देखते ही बोले, संध्या जरा उठो बेटी, जल्दी से दवाई का एक बड़ा डिब्बा। एक बार क्या करूँ कुछ समझ नहीं आता इस मुश्किल समय में। संध्या जल्दी से उठी, पिता के हाथ से दवा का डिब्बा और पुस्तकें लेकर एक और रख दी। बरामदे में एक चटाई बिछा रखी थी। पिता का हाथ पकड़कर उस पर बैठकर पंखे से हवा करती हुई बोली, आज इतनी देर क्यों हो गई पिताजी? देर? मुझे तो नहाने खाने की फुर्सत है, तुझे लगता है। जिस रोगी के पास नहीं जा पाता वही नाराज हो जाता है, गुस्सा हो जाता है। प्रिया मुखर्जी के हाथों से दवा ना पाकर जैसे कोई बचेगा ही नहीं। डर बेकार है ऐसा नहीं कह सकता, मगर प्रिया मुखर्जी तो एक ही व्यक्ति है, दो तो नहीं है। मैंने उनसे कहा, नंद मित्र भी तो कुछ प्रैक्टिस कर ही रहा है ना, एक दो दवा के विषय में भी वह नहीं जानता ऐसा नहीं है, मगर नहीं, मुखर्जी महाशय के बिना काम नहीं चलेगा। और उन्हें भी मैं क्या कहूँ, एक दवा का सिस्टम याद रखे, इतनी सहज विद्या तो नहीं, इतनी सहज नहीं है। ऐसा होता तो सभी ना डॉक्टर बन जाते, सब प्रिया मुखर्जी होते। पिताजी कपड़े बदल लीजिए। बदलता हूँ बेटी, अब आज ही की बात लो। यू पल्सेटिला पकड़ा दी और प्रैक्टिस तो कर रहा हूँ, मगर उसका एक्शन पता है। देखूँ जरा मेरी तरह तू बता पाती है या नहीं। संध्या बेटी पुस्तक खोल जरा एक बार, एक बार। आपको पुस्तक की क्या जरूरत है पिताजी? आज भोजन के बाद उसी दवा के विषय में आपसे पढ़ूंगी, पढ़ाएंगे ना आप? जरूर पढ़ा दूंगा, असली फर्क। यह पुस्तक एक बार आपके पैरों में तेल लगा दूं पिताजी, बहुत देर हो चुकी है, माँ नाराज हो जाएगी। कहकर उसने उद्विग्न नज़रों से एक बार देखा कि माँ घर लौट रही है या नहीं, और पिता की आपत्ति से पहले ही कटोरी में तेल लेकर पिता के पैरों में लगाने लगी। ओ थोड़ा सब्र कर बेटी, एक बार देखकर। आज किसका चेकअप कर किया पिताजी? अच्छा वह पंचा माजी, पंचा माजी के दादाजी, वह बुड्ढा।
बेटा मरेगा मरेगा, तू देख लेना संध्या। और वह परान चटर्जी, उस पर तो मैं केस कर दूंगा। जो रोगी मुझे मिलता है वह जरूर उसे तोड़ आता है। एक दिन से ज़्यादा कोई मेरी दवा नहीं खाना चाहता। क्यों? वह उस पाजी उल्लू के लिए क्या किया पता है? पंचा के दादाजी को मैं एक दवा देकर आया था। जैसे ही वहां से निकला वह पूछने लगा, क्या दिया दिखाना? संध्या गुस्से में बोली। उसके बाद उसके पिता और ज़्यादा गुस्से से बोले, उस बज्जात ने पूरी शीशी दवा की पी ली और बोला, यह दवा है, सारी पी गया मैं, मेरी दवा पीकर दिखाए जरा। यह कहकर एक कैस्टर ऑयल की शीशी दे आया। अब वह मुझसे कहते हैं, डॉक्टर बाबू उसने तो आपकी दवा एक ही घूंट में पी ली, अब आप उसकी दवा पीकर दिखाओ, तभी हम आपकी दवा खाएंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। संध्या डर से व्याकुल होकर बोली, तुमने दवा तो नहीं ली ना पिताजी? नहीं, ऐसे कैसे पी लेता, मगर इतनी दोपहर तक घर घर घूमता रहा, एक भी रोगी नहीं मिला। पराण के ऊपर मैं केस करूंगा, यह बता देता हूँ। गुस्से और अभिमान के कारण संध्या की आंखों में आंसू आने लगे। अपने पिता को संसार के सारे उपद्रव, लांछना, उपहास, परिहास से बचाने के लिए वह दिन रात अपने हाथ बढ़ाकर उन्हें बचाने की कोशिश करती है। धीमी भीगी आवाज में बोली, मगर आप क्यों परायों के लिए धूप में मारे मारे फिरते हैं? यहाँ घर के पर कितने लोग आते हैं आपसे दवा लेने के लिए, मगर आपको ना पाकर लौट जाते हैं। इस बात में सच्चाई की थोड़ी कमी थी। गांव के गरीब दुखी लोग दवा लेने जरूर आते थे, मगर वह उसके पिता से नहीं बल्कि संध्या से। छोटी मोटी बीमारी का इलाज करना उसने अपने पिता से ही सीखा था और उसकी दी हुई दवा से ज़्यादातर मरीज ठीक हो जाते थे, मगर उसके गुरु से मरीज यमराज की तरह डरते थे। इसलिए वह सतर्कता के साथ उसी समय घर आते थे जब मुखर्जी महाशय घर पर नहीं होते। संध्या यह बात अच्छी तरह जानती थी, मगर पिता के लिए झूठ बोलना उसे बुरा नहीं लगता था। मगर पिता परेशान होकर बोले, लौट गए? लौट गए? कौन कौन, कितनी देर पहले, किस रास्ते पर, नाम पूछा था? संध्या मनी मन शर्मिंदा होकर बोली, नाम की हमें क्या जरूरत है पिताजी, वह खुद फिर आ जाएंगे। ओह, तुम लोगों का भी ना, नाम पूछ लेती तो क्या हो जाता, अभी जाकर एक बार देख कर आ जाता, शायद कुछ कहा नहीं जा सके, अभी एक बूंद से ही काम चल जाता। संध्या चुपचाप तेल लगाने लगी, बोली कुछ नहीं। पिता ने फिर प्रश्न किया, किस समय आने को कह गए हैं? शायद शाम को। शायद? देख तो जरा कैसा अन्याय है, सोच अगर किसी कारण नहीं आ पाए। अरे ओ संध्या, उस विपिन के पास तो नहीं चले गए? परान तो इसी चक्कर में रहता है, उसे पता तो नहीं चल गया। अब मुझसे कुछ नहीं होता। घर में क्या कुछ खाने को नहीं था? उन्हें खाना खाने को देकर एक घंटा बिठा नहीं सकती थी। जो नहीं कहूँगा, नहीं देखूंगा कौन है कौन झाँक रहा है, भीतर आ जाओ। अरे राम, मैं लंगड़ा क्यों रहे हो?
उनके बुलाने पर एक चालीस पैंतालीस साल का किसान बरामदे में आकर खड़ा हो गया और मजबूरी में बोला, जी कुछ नहीं। कुछ नहीं? लंगड़ा रहे हो? ओ तेल लगाना छोड़ संध्या, कुछ नहीं, साफ आर्निका का केस है। नहीं नहीं, तमाशा नहीं राम, मैं पैर दिखाओ। पैर दिखाने का प्रस्ताव सुनकर राममाई ने करुणा भरी निगाहों से संध्या की ओर देखते हुए कहा, जी हाँ, यह पैर कल मुड़ गया था, मैं गिर गया था। प्रिया बाबू बेटी की ओर देखकर मुस्कुराकर बोले, देखा संध्या, देखते ही बता दिया था कि आर्निका है, हम देखते ही समझ जाते हैं। कैसे गिरे? जी पैर मुड़ गया था, दरवाजे के पास ही पानी निकलने की छोटी सी नाली है, उस पर से बच्चों ने तख्त हटा दिया, अनमना होकर। अनमना? संध्या बेटी याद रखना कि असली चीज़ स्वभाव ही है, महात्मा हेरिंग ने कहा है। हम्म तो अनमना होकर उसके बाद जैसे ही पैर बढ़ाया ठोकर लग। अच्छा रुको रुको, अभी तो कहा था पैर मुड़ गया, मुड़ना और ठोकर लगना एक बात नहीं है। हे राम जी नहीं, पैर मुड़ा ही था तभी मैं गिरा। अनमना याद नहीं रहता, अभी कुछ कहता है फिर भूल जाता है। उसके बाद उसके बाद क्या पंडित जी, कल से ही दर्द के कारण पैर रख नहीं पा रहा हूँ। और फिर वह उत्सुक निगाहों से उस आदमी ने संध्या की ओर देखकर लंबी सांस ली। पिताजी थोड़ी देर हो रही है, संध्या जल्दी से बोली। थोड़ी अर्निका, ओ तू रुक कर संध्या, केस को स्टडी करने दे। सिमिलिया सिमिलिप्स, रेमेडी सिलेक्ट करना कोई खेल नहीं है, बदनामी होगी। अच्छा किस तरह का दर्द है राममाई? जी बहुत ज़्यादा। ओह, यह नहीं पूछा मैंने कैसा दर्द है, रगड़ने जैसा, मरोड़ी जैसा, सुई चुभने जैसा, बिच्छू काटने जैसा या। पिताजी दो बूंद अर्निका। प्रिया बाबू बेटी की ओर देखकर हंसते हुए बोले, नहीं बेटी, यह अर्निका केस नहीं है, विपिन होता तो वही देता। चार बूंद एकोनाइट तीस शक्ति, दो घंटे अंतर, अंतराल पर लेनी है। पिताजी एकोनाइट? संध्या आंखें फैलाकर बोली, हाँ बेटी, मृत्यु का डर है, इसे गिरकर मर जाऊंगा। सिमिलिया सिमिलिप्स, महात्मा हेरिंग ने कहा है कि रोग नहीं रोगी का इलाज करो, मृत्यु के डर पर एकोनाइट सबसे अच्छी दवा है। विपिन होता हम्म फिर भी फिर भी इलाज करने आता है। राम मैं मेरी बेटी से दवा की शीशी ले जाओ, दो घंटे अंतराल में दवा लेनी है, शाम को आकर मैं देख लूँगा। और हाँ, परान अगर तुम्हारे पास आकर दवा दिखाने को कहे तो दवा मत दिखाना। संध्या राम माई को दवा देने के लिए उठकर खड़ी हुई थी, डरती हुई बोली, पिताजी कैस्टर ऑयल आपने तो नहीं पिया? नहीं नहीं, वह दवा कहाँ है? तो आप? नहीं नहीं, देना जल्दी से वह दवा, इस घर में तो समय पर कुछ नहीं मिल सकता, रहने दे दवा। कहते कहते प्रिया बाबू जल्दी से बाहर चले गए। राम माई फिर बोला, दीदी दवा? संध्या चौंक कर बोली, दवा? हाँ अभी ला कर देती हूँ, अभी जो तुमने आर्नी नाम लिया था ना, वही दो बूंद दे दो, मुखर्जी बाबू की दवा है।
संध्या को दुख हुआ, बोली, मैं क्या पिताजी से ज़्यादा जानती हूँ राम मैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है दीदी, मगर मुखर्जी बाबू की दवा बहुत तेज है और मैं दुबला पतला इंसान। ऐसा करता हूँ, मैं जाकर मेधो को भेज देता हूँ, कल से उसका पेट खराब है, मुखर्जी बाबू की दवा से वह ठीक हो जाएगा। मुझे तो बस आप अपनी वाली दवा दे दो। ठीक है, इस और आओ, कहकर वह राममाई को साथ लेकर बरामदे से होते ही बराबर वाले कमरे में चली गई। जगतधारती पूजा के लिए पानी लेने गई थी। घर में घुसते ही पानी से भरी कलसी नीचे रखकर गुस्से में पुकारा, संध्या, आती हूँ माँ। माँ बोली, तेरे पिताजी नहीं लौटे अब तक, तो क्या आज से भगवान की भी पूजा बंद? पिताजी को तो काफी देर हो गई आए हुए, तेल लगाकर नहाने गए हैं, मगर तालाब पर तो नहीं दिखे। संध्या जानती थी कि वे कहाँ गए हैं। कुछ पल चुप रहकर बोली, तो शायद आज नदी पर नहाने चले गए, देर हो गई, बस आने ही वाले होंगे। अब ना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता संध्या, या तो वे कहीं चले जाएं या मैं। कितनी बार कहा था कि भट्टाचार्य जी नहीं आ पाएंगे, आज थोड़ी जल्दी लौट आना, फिर भी इतनी देर कर दी। भगवान को पानी तक नहीं दे पाई हूँ, और फिर कल रात क्या कारनामा करके आए जानती है? विराट परामानिक के ब्याज के सारे रुपए माफ करके उसे रसीद दे आए। संध्या शंकित होकर बोली, किसने कहा माँ? क्यों, विराट की बहन ही तो बता कर गई, अपनी भाभी के साथ वह तालाब पर नहाने आई थी। संध्या मुस्कुराने की कोशिश करती हुई बोली, उन भाई बहन में झगड़ा रहता है, हो सकता है वह झूठ बोल रही हो। माँ को और गुस्सा आ गया। संध्या, क्यों तू सारी बातें ढकना चाहती है? विराट अपना बुखार दिखाने के लिए बुला ले गया था, दवा खाई, तेरे पिता को ध्वंतरी कहकर पैर छुए, जमींदार कहकर पुकारा, गौरी सेन कहकर बस पूंछ खुजा दी। यह सब बता बताकर वह सब हंस हंसकर लोटपोट हो रही थी। रुपए गए कोई बात नहीं, मगर लगा जैसे घर ही ना लौटूं, इस कलश को गले में बांधकर वहीं डूब कर मर जाऊं। आजकल कुछ ज़्यादा ही बढ़ चढ़ कर कर रहे हैं, अब तू ही बता मैं घर कैसे चलाऊं। कितने रुपए थे माँ? दस बारह रुपए से कम नहीं थे, मुट्ठी भर रुपए यूं। उनकी बात पूरी भी नहीं हो पाई थी कि भीगे कपड़ों समेत प्रिय बाबू घर में घुसते हुए चीख कर बोले, संध्या, तौलिया, एक तौलिया तो दे बेटी, एकोनाइट तीस शक्ति बक्से के कोने में। जगद्धात्री गुस्से से जल उठी, बोली, मैं देती हूँ एकोनाइट। ससुर के अन्न पर जमींदार बनते शर्म ना आती तुम्हें? किसने कहा था तुमसे विराट का ब्याज माफ कर देने को? किसकी जमीन पर तुम इन नीची जाति को लाकर रखते हो? किसकी जमीन को तुम दान कर गाते हो? हमेशा तुमने मुझे जलाया, आज या तो मैं जाऊंगी नहीं तो तुम मेरे घर से निकल जाओ। अब संध्या तेज आवाज में बोली, माँ भरी दोपहर को यह तुमने क्या शुरू किया है? माँ ने उसी तीव्रता से उत्तर दिया, इस बात के लिए दोपहर या सुबह क्या देखना, कौन है यह? पूजा करके खा पी कर घर से दूर होता है, बहुत सहा मैंने, अब और नहीं सह सकती। कहते कहते अचानक रोते हुए तेजी से भागती गई। प्रिया बाबू ने लंबी सांस छोड़ते हुए भरा भरकर बोले, मैंने कहा था ना मैं जमींदार हूँ तो क्या हुआ, यूं ही तुम्हारे ब्याज के रुपए कैसे छोड़ दूँ विराट? तुम कह क्या रही हो, मगर कोई किसी की सुनता कहाँ है, और उन्हें भी क्या दोष दूँ, दवा खाने तक का तो इंतजाम है नहीं। नेट्रॉम दो बूंद। संध्या की आंखों में आंसू छलक आए। उसने सावधानी पूर्वक आंसू पोंछकर कहा, क्यों पिताजी, क्या आप माँ को बिना बताए इन चक्करों में पड़ते हो? मैं भी चाहता हूँ क्या इन चक्करों में फंसूं, मगर प्रिया मुखर्जी के सिवा इस गांव में काम नहीं चलता, यह बात भी तो अच्छी तरह जानता हूँ। कौन कहाँ बीमार पड़ा है, कौन कहाँ। बात पूरी होने से पहले संध्या चली गई और अगले पल सूखे कपड़े और तौलिया देते हुए बोली, और देर मत करो पिताजी, पूजा समाप्त कर लो, मैं भी आती हूँ। यह कहकर वह अपने कमरे में चली गई और प्रिया बाबू सिर पहुंचते हुए शायद पूजा घर की ओर चले गए। बड़बड़ाते हुए कहने लगे, ओह, फिर पेट में मरोड़ उठ रही है, परान का तो ओहो। उस दिन रासमणि जिस गोलक चटर्जी का नाम लेकर संध्या को डरा रही थी कि उनका नाम सुनकर बाघ और गाय एक घाट पर पानी पीते हैं, वही हिंदू कुल का रक्षक महान व्यक्ति अभी अभी अपनी बैठक में आकर बैठे हैं। उनकी पहनी हुई धोती और चोटी पर बंधा हुआ ताजा जवा फूल देखकर लग रहा है कि वो अभी अभी पूजा करके आए हैं। बाहर के लोग तब तक हाजिर नहीं हुए थे। नौकर हुक्के में तंबाकू डालकर दे गया। सुडोल पेट को तकिए का सहारा देकर हुक्का पीने की तैयारी कर ही रहे थे कि अंदर के द्वार पर आवाज़ सुनकर बोले, कौन है? भीतर से आवाज़ आई, मैं हूँ, बिना कुछ खाए पिए बाहर चले गए हैं, नाराज हो क्या? गोलक बोले, नाराज नहीं तो, अब गुस्सा या अभिमान किस पर करूं, वह सब तो तुम्हारी दीदी के साथ ही चला गया। कहकर लंबी श्वास लेकर बोले, अभी मैं कुछ नहीं खाऊंगा, आज गोकुल ठाकुर की पुण्यतिथि है, शाम के पश्चात पूजा करके ही दूध और गंगा जल लूंगा, इस तरह जितना समय कटे ठीक है। कहकर फिर लंबी श्वास छोड़ते हुए हुक्के की नली को मुंह से लगा लिया। जो लड़की दरवाजे के पीछे से बात कर रही थी उसने थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर देखा, कमरे में कोई और नहीं था। वह धीरे से कमरे में आ गई। वह विधवा थी, देखने में बुरी नहीं थी, उम्र भी चौबीस पच्चीस साल होगी, सफ़ेद धोती पहने हुए, हाथों में कोई अलंकार नहीं, मगर गर्दन पर इष्ट देवता का कवच बंधा हुआ मोटा सा हार पहने हुए थी। मुस्कुराते हुए बोली, आप ऐसा मजाक करते हैं तो लोग क्या सोचेंगे, और फिर मुझे क्या वापस नहीं जाना? कहकर अगले ही पल चेहरे पर उदासी का भाव लाते हुए बोली, जिनकी सेवा करने आई थी वे तो चली गईं, अब क्या लौटकर बूढ़े सास ससुर की देखभाल नहीं करनी? आप ही बताइए। गोलक तंबाकू पीते हुए गंभीर स्वर से बोले, हाँ बात तो ठीक है, मेरा परिवार नहीं चल पा रहा है, इस कारण तो परिवार की किसी और औरत को मैं बांध नहीं सकता, और अगर ऐसा होता तो भी तो घर की लक्ष्मी ही इस उम्र में कि छोड़कर क्यों जाती? मधुसूदन, ठीक है अच्छा दिन देखकर चली जाओ। बहन की सेवा करने आई थी, सेवा अभी की गाँव भर में उदाहरण पेश किया है तुमने। ज्ञानदा चुप रही। गोलक ने धोती के किनारे से आँखें पहुँची, कुछ देर वो चुपचाप हुक्का पीते रहे, फिर गहरी आवाज़ में बोले, सती लक्ष्मी के दिन खत्म हो गए थे, वो चली गई। इस बात का दुख भी नहीं है, मगर परिवार अकेला हो गया, लड़कियाँ बड़ी हो गई हैं, अपने पति बच्चों के साथ ससुराल में हैं, उनकी चिंता भी नहीं करता, मगर बेटा तो बर्बाद हो जाएगा। ज्ञानदा भीगी आवाज़ में बोली, आप ऐसी बातें क्यों करते हैं, ऐसा नहीं कहना चाहिए। गोलक चेहरा उठाकर मलान हँसी हँसते हुए बोले, कहना तो नहीं चाहिए, मगर सब कुछ नजर जो आ रहा है। मधुसूदन, एक तुम ही साथ हो, घर परिवार में मन नहीं लगता, व्यवसाय में भी मन नहीं लगता। जब तक जीवित हूँ व्रत उपवास करके उनका नाम लेकर काट दूँगा, इसकी चिंता नहीं। एक मुट्ठी भात मिल जाए तो अच्छा, ना भी मिले तो कोई नुकसान नहीं, बस बेटे के विषय में सोचकर ही। हे मधुसूदन, अब तो बस तुम्हारा ही भरोसा है। ज्ञानदा की आँखें छलक आई। गोलक की पत्नी उसकी ममेरी बहन थी, मगर सगी बहन जैसा स्नेह करती थी। इसलिए संकट के समय जब उन्होंने ज्ञानदा को याद किया तो ज्ञानदा आए बिना न रह सकी। वह दीदी को परलोक गए आज महीने से ऊपर हो गया और जाते समय इन्हीं के हाथों अपने दस साल के बेटे को सौंप गई थी। वह करुणा भरे स्वर में बोली, मगर मैं तो हमेशा यहाँ नहीं रह सकती चटर्जी बाबू, लोग क्या कहेंगे? गोलक आँखें बड़ी बड़ी करते हुए बोला, लोग तुम्हें कहेंगे इस गाँव में रहकर? इससे ज़्यादा उनके मुंह से कुछ नहीं लगे निकला और ज़्यादा कुछ कहने की जरूरत भी नहीं थी। ज्ञानदा भी यह बात जानती थी, इसलिए चुप रही। गोलक, मेरी बात को कोई काट दे है इस गांव में, उसे कहीं और जाकर रहना पड़ेगा। यह सब मैं नहीं सोचता, बस बेटे की चिंता है। मैं जानता हूँ कि वह तुम्हें बहुत चाहती थी, इसलिए मरते समय अपना बच्चा तुम्हें सौंप गई। क्यों, तुम्हें नहीं सौंपा? बड़ी कठिनाई से ज्ञानदा आंसू रोककर बोली, सब समझती हूँ चटर्जी बाबू, मगर मेरे बूढ़े सास ससुर अभी जीवित हैं, फिर मेरे उनके सिवा और कौन है? गोलक ने व्यंग में भरकर उत्तर दिया, तुम्हारे सिवा कौन है? तुम जैसी हो। हाँ मुखर्जी अगर जीवित होता तो कोई बात थी, मगर उसे तो मैंने देखा तक नहीं। तेरह साल की उम्र में विधवा हो गई। हाँ हो गई विधवा चटर्जी बाबू, सास ससुर जब तक जीवित हैं तब तक तो उनकी सेवा करनी होगी, ज्ञानदा ने कहा। गोलक कुछ पल मौन रहकर एक गहरी श्वास छोड़कर बोले, तो जाओ, हमें यूं ही छोड़कर, मगर एक बात जरूर सोचना छोटी बहू। ज्ञानदा गुस्से में भरकर बोली, फिर छोटी बहू? मैंने कहा है ना आपसे लोग मजाक बनाते हैं, क्यों नाम लेकर पुकारने में क्या जाता है? करने दो मजाक छोटी बहू, हमारा रिश्ता ही तो मजाक का है। अचानक ज्ञानदा को हंसी आ गई, मगर अगले ही पल गंभीर होते हुए बोली, नहीं, यह नहीं हो सकता। आपने हमेशा नाम लेकर पुकारा है, अभी भी वही लीजिए।
गोलक बोले, ठीक है, ऐसा ही होगा, कहकर देखते ही देखते उनका चेहरा विषाद से भर गया। धीरे धीरे अपनी आह को दबाकर मन ही मन कहने लगे, हृदय में दिन रात कुछ जल रहा है, हाय रे, मेरी हँसी, मेरा मज़ाक, फिर भी कभी कभी जाने दो, अगर किसी को अच्छा नहीं लगता तो नहीं कहूँगा। जीवन भर जो नहीं किया वह आज करूँगा। धन विष, संसार विष, कब अपने चरणों में आश्रय दोगे मधुसूदन? छलकती निगाहों से ज्ञानदा ताकती रही। गोलक कहने लगे, एक मुसीबत थोड़ी ही है, अब रोज रिश्ते आते रहते हैं, वह सब कुछ जानते हैं, छिपा भी नहीं सकता। उनसे कहता हूँ, मैं तुम्हारी बात मानता हूँ, कुलीन का सामान कुलीन को ही रखना पड़ता है, यह भी जानता हूँ, यह भी सच है कि दुख के कारण समय से पहले बाल सफ़ेद हो गए हैं, फिर भी है तो सफ़ेद बाल ही ना। अब क्या विवाह करना, फिर से नया बंधन बांधना कोई शोभा देता है? तुम ही बताओ छोटी बहू। तो अच्छा कर लेना विवाह। गोलक, पागल है क्या फिर से विवाह? लक्ष्मी की तरह तुम जिसके घर में हो, जो भी कहो, अनाथ बांझे को ही छोड़कर तुम नहीं जा सकती। मरते समय वह तुम्हें दे गई, उसका मान तो तुम्हें रखना ही होगा। मेरा और कौन है? नौकर ने झांकते हुए बताया, चौंकदार जी आए हैं। ओ, काम ही काम, धन ही धन, मेरे लिए तो सब अब जहर बन गया। गोलक चेहरा बिगाड़ कर बोले, किसे समझाऊं, कौन समझेगा? मधुसूदन कब छुट्टी दोगे? जा अब खड़ा क्यों है, भेज दे। नौकर के जाने के बाद ज्ञानदा ने दरवाजे के बाहर जाकर दबी आवाज में पूछा, तो क्या अब आप सचमुच कुछ नहीं खाएँगे? गोलक सिर हिलाते हुए बोले, नहीं, प्रभु गोकुल के तिरोभाव का दिन पर्व का दिन है। छोटी बहू, हमारे जैसे पुराने लोग आज भी यह सब मानते हैं, इसलिए अब तक चाँद और सूरज उगते हैं, नदी में ज्वार भाटा आता है। मधुसूदन, सब तुम्हारी मर्जी। ज्ञानदा, ठीक है, मगर थोड़ा सा दूध और गंगा जल लेने में कोई बुराई नहीं, आप जल्दी आ जाइए, मैं तैयारी करती हूँ। यह कहकर उसने भीतर के द्वार बंद कर दिए। सामने वाले दरवाजे से नौकर के साथ एक व्यक्ति ने प्रवेश किया। गोलक ने उसका स्वागत करते हुए कहा, आओ चौंकदार आओ, मैं तो परेशान हो रहा था, क्या खबर भिजवा नहीं सकते? जा हुक्के में तंबाकू भरकर ले आ तो भूलो। विष्णु चौंकदार ने गोलक के पैर छूकर उन्हें प्रणाम किया और पास ही बैठकर एक गहरी सांस छोड़ी। फिर बोले, सांस लेने की भी फुर्सत नहीं थी बड़े मालिक, खैर छोड़िए, पाँच सौ और तीन सौ, आठ सौ जहाज में चढ़ाकर आ रहा हूँ। ओह, इतना हंगामा। दक्षिण अफ्रीका में भेड़ और बकरियाँ भेजने के चोरी के व्यवसाय में विष्णु चोंगदार उनका सहभागी था। तीन महीने में तीन हजार पशु भेजने की शर्त पर काम शुरू हुआ था, इसलिए यह खबर सुनकर गोलक खुश नहीं हुए। दुखी होते हुए बोले, सिर्फ आठ सौ? कॉन्ट्रैक्ट तो तीन हजार का था, अभी तो बहुत बाकी है।
चौंकदार शुद्ध होकर बोला, भेड़ बकरी मिल कहाँ रही हैं? बड़े मालिक, सब चालान। आठ सौ इकट्ठी करने में भी जीप बाहर आ गई। फिर भी हरेन ने रामपुर से पत्र लिखा है कि आठ दस दिनों में पाँच सात सौ भेड़ बकरी वह रेल द्वारा भेज रहा है। बस रेल से उतारकर जहाज़ में चढ़ाना है। और फिर हमारे पास तीन महीने का समय है। भगवान की मर्ज़ी होगी तो हो ही जाएगा। गोलक आश्वस्त होकर बोले, तुम्ही पर भरोसा है। मुझे तो तुम गेरुआ वस्त्रधारिणी संन्यासी कह सकते हो। तुम्हारी बहू की मौत के बाद रुपए, पैसे, धन, दौलत सब जहर बन गई है। बस उसके बेटे के लिए फिर भी रुपए कम तो नहीं पड़ेंगे। चौंकदार गर्दन हिलाते हुए बोले, नहीं नहीं, रुपयों की कमी तो इस बार मोहम्मद साहब की हो, को होगी। सात सौ का कॉन्ट्रैक्ट मिला है और ज़्यादा का मिल जाता, मगर रुपयों की कमी के कारण हिम्मत नहीं हुई। गोलक ने आंख से इशारा करके प्रश्न किया, बड़ा था? चौंकदार हूँ, नहीं तो मैं छोड़ता। गोलक अपना दायां हाथ चेहरे के सामने लाकर बोले, हे दुर्गा, राम राम, सुबह सुबह ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए चौंकदार। जात का मल्लेच, धर्म का कोई ज्ञान नहीं, फिर भी दस हज़ार रुपये तो कमा ही लेगा, क्यों? ज़्यादा ज़्यादा, इससे ज़्यादा, चौंकदार बोला। गोलक, अगर यह लड़ाई ज़्यादा लंबी चली तो वह तो लाल हो जाएगा, यही ना? चौंकदार, अवश्य रुपयों का खेल है, एक साथ बहुत रुपयों का बंदोबस्त हो जाए बस। गोलक बोले, कॉन्ट्रैक्ट दिखाकर कर्ज लेगा, कठिनाई क्यों होगी? बात तो ठीक है, मगर मिलने पर ही मुझे कह रहा था, चौंकदार सिर हिलाते हुए बोले। यह सुनते ही गोलक उत्सुक होकर बोले, क्या कह रहा था, कितना ब्याज देना चाहता है? चार पैसे तो देगा शायद। इस शायद को गोलक ने समाप्त नहीं करने दिया, गुस्से से बोले, चार पैसे? रुपयों से नोट कमाएगा और ब्याज देते समय चार पैसे? दस आने या छह आने शायद तो मुझसे मुझसे मिलने को कहो। क्या आप साहब को रुपए देंगे? यह बात फैल गई तो? एक पल में ही गोलक ने खुद को संभाला और रुकी हँसी हंसकर बोले, राधा माधव, तुम पागल हो गए हो चौंकदार। अगर मेरे बस में हो तो कोई देता है तो उसे भी मना कर दूँ, और रही बात फैल जाने की तो इस बात का या तो तुम्हें पता है या मुझे, मगर फिर भी मैं कह ही देता हूँ, रुपए उधार तो वो लेगा ही, लेकर अपने पिता का श्राद्ध करेगा या मुजरा देखेगा या गाय विदेश में भेजेगा, इससे महाजन को क्या मतलब? यह कहकर उसकी हाँ सुनने के लिए एक पल उसकी ओर देखकर कहा, ऐसा है चौंकदार, मैं तो इतना कह रहा था कि इतनी खोज खबर लेना शुरू कर देगा तो महाजन का काम नहीं चलेगा, मगर मुझे तो तुम जानते हो, ब्राह्मण का बेटा हूँ, धर्म पथ पर रहकर भीख मांग सकता हूँ, मगर अधर्म का पैसा नहीं छू सकता। उन्हीं के प्रति अपना ध्यान लगाए रखा है, इसलिए आज पांच गांव का पंच हूँ, आज एक आवाज़ निकाल दूँ तो ब्राह्मण को शूद्र और शूद्र को ब्राह्मण बना सकता हूँ। हे मधुसूदन, तेरा ही आसरा है। जब मैं बीमार पड़ा था तो डॉक्टर जयगोपाल ने कहा था कि सोडा आपको पीना ही पड़ेगा। मैंने कहा, डॉक्टर जन्म हुआ है तो मरना भी है, मगर गोलक चटर्जी को दोबारा सोडा पीने को मत कहना। केनाराम का पुत्र हर राम चटर्जी का पौत्र, जिनकी पद धूलि पाने की आशा में स्वयं बाड़हाटी के राजा को भी पालकी भेजनी पड़ती थी।
चौंकदार ने दोबारा पैर छूकर प्रणाम किया और खड़ा हो गया। बोला, यह बात कौन अस्वीकार कर सकता है? इस बात को तो धरती के सभी लोग जानते हैं। प्रत्युत्तर में गोलक ने एक गहरी निश्वास ली। हे मधुसूदन, अब तो तेरा ही आसरा है। और हाँ हरेन को भी जरा भेज दो तो रेल की रसीद दिखा जाना। चौंकदार ने गर्दन हिलाकर कहा, जी अच्छा। गोलक तो फिर आठ सौ और पाँच सौ हो गए, बाकी सत्रह सौ रह गए। तीन महीने का समय हो जाएगा ना, तुम क्या कहते हो? हाँ हाँ हो जाएगा, चौंकदार ने कहा। गोलक बोले, इसलिए तो मैंने तुमसे उसी समय कहा था कि पूरा पाँच हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट ले लो, तब तुम्हारी हिम्मत। जी, मगर उतनी भेड़ बकरी अगर ना मिली तो? गोलक ने भी विरोध नहीं किया। बोला हाँ हाँ यही ठीक है। धर्म पथ पर एक की जगह आधा और आधे की जगह पौना होना ही बहुत है, मगर अधर्म के पथ पर मोह की कमी नहीं होती, समझे चौंकदार। हे मधुसूदन, तेरा ही आसरा है। चौंकदार और कुछ कहे बगैर चला गया। उसके जाने के बाद भगवता को प्राप्त गृहस्थ संन्यासी चटर्जी गर्म हुक्का उठाकर चिंतित हो उसे पीने लगे। धन संपत्ति शायद विष जैसी लग रही थी, मगर उसी समय भीतर के दरवाजे के पीछे से दासी ने कहा, आपको मौसी बुला रही है। क्यों बुला रही है रे सधु? दासी बोली, मौसी आपके लिए दूध लिए बैठी है। गोलक हुक्का रखते हुए मुस्कुरा कर बोले, तेरी मौसी से पार पाना बहुत कठिन है सधु, आज उपवास करूंगा सोचा था, मगर नहीं। यह कहते हुए वो उठ खड़े हुए और जाते जाते गहरी सांस लेते हुए बोले, संसार में रहकर परलोक के लिए कुछ करने में कितने विघ्न हैं। हे मधुसूदन, हे हरि। पिछले कुछ दिनों से संध्या की तबीयत ठीक नहीं चल रही थी। बुखार था और पिता के इलाज से वह और ज़्यादा बीमार हो गई। उसकी माँ रोज की डॉक्टर विपिन को बुलाने की बात कहती और इसी बात को लेकर माँ बेटी में रोज कलह हो रही थी। आज शाम के समय संध्या सामने वाले बरामदे में एक खंबे का सहारा लिए बैठी थी और माँ का दिया हुआ साबूदाना आंख बंद करके खाकर जल्दी से एक पान मुंह में दबाकर उसे उल्टी होने से बचा रही थी। उसे साबूदाना खाना एकदम पसंद नहीं था, मगर नहीं खाना या कम खाने इसको लेकर कलह भी नहीं करने का मन था। कहीं ना कहीं से उसकी माँ उस पर नज़र रख रही थी, यह बात अच्छी तरह से जानती थी। इससे पहले शायद वह एक पुस्तक पढ़ रही थी, उसे अपनी अपनी गोद में रखा हुआ था। उसी पुस्तक को हाथ में उठाकर दोबारा पढ़ना शुरू ही किया था कि आंगन की ओर से आवाज आई, चाची कहाँ हो? जो घर आया था वह था अरुण। उसके कपड़े और शक्ल देखकर ही पता चल रहा था कि वह कहीं बाहर से आ रहा है। पल भर के लिए संध्या के पीले पड़े चेहरे पर लालिमा दिखाई दी। उसने हंसते हुए पूछा, तुम शायद कलकत्ते से आ रहे हो अरुण दा? अरुण पास आकर चौंकते हुए बोला, अरे तुम इतनी दुर्बल क्यों लग रही हो, फिर दोबारा बुखार हो गया? हाँ शायद, मगर तुम्हारा चेहरा भी वैसा ताज़ा नहीं लग रहा।
अरुण ने हंसते हुए कहा, इसमें चेहरे का क्या दोष? सारा दिन हो गया, ना नहाना ना खाना। अच्छा यह लो तुमने जो मंगवाया था। ढूंढ ढूंढ कर परेशान हो गया, यह लो। यह कहकर उसने अपनी जेब से कागज में लिपटी हुई छोटी सी कोई चीज निकाल कर देते हुए कहा, चाची कहाँ है? चाचा बाहर होंगे, पिछले शनिवार घर नहीं आ पाया था, इसलिए इसे लाने में देर हो गई। क्या बनाओगी, पक्षी या देवता या गुलाब का फूल? संध्या बोली, यह सोचने के लिए अभी बहुत समय है, मगर जो लाने सात दिन की देरी हो गई, उसे देने में एक घंटे का सब्र नहीं हुआ। स्टेशन से घर न जाकर सीधे यहाँ क्यों आए? अरुण, नहाना खाना वह सब संध्या के बाद, मगर तुम बताओ कि इतनी जल्दी जल्दी बीमार क्यों होने लग गई हो? उसका संध्या कहना संध्या के कानों को लाल कर गया, मगर जैसे कुछ समझ ही नहीं आया। ऐसे भाव में वह गुस्सा करती हुई बोली, अब संध्या होने में देर कितनी है, जाओ अब बेकार में और देर मत करो। अरुण कुछ कहने ही जा रहा था कि अचानक जगधारती की ओर देखकर उसकी बात मुंह में ही रह गई। वे गुस्से से तमतमाती हुई कमरे से बाहर आई और अपनी बेटी से बोली, पान को और मत चबा संध्या, उसे फेंक दे, फिर जितना हंसी मजाक चाहे करना, कहकर कहीं और देखे बिना ही अपने कमरे में लौट गई। अचानक जैसे कुछ घट गया। अरुण वज्राघात की तरह निश्चल खड़ा रहा और संध्या भी उदास हो गई। कुछ पलों के लिए जैसे शाम के आसमान से प्रकाश खो गया। कुछ पल इसी तरह रहकर मुंह का पान फेंककर संध्या अचानक रोनी आवाज में बोली, तुम क्यों इस घर में आते हो अरुण दा? क्या हमारा सर्वनाश किए बिना हमें नहीं छोड़ोगे? कुछ पल तो अरुण एक शब्द भी नहीं कह पाया, मगर कुछ पलों के बाद धीरे से बोला, मुंह का फान फेंक दिया संध्या, मैं क्या सचमुच तुम्हारे लिए अछूत हूँ? संध्या रो पड़ी। रोते हुए बोली, तुम्हारी कोई जाति नहीं है, धर्म नहीं, तुमने मुझे क्यों छुआ? क्या मेरी कोई जाति नहीं, धर्म नहीं? नहीं, तुम विलायत गए थे, तुम मलेच्छ हो, तुम्हें याद नहीं है? उस दिन माँ ने तुम्हें पीतल के लोटे में पानी पीने को दिया था। अरुण लंबी सांस छोड़ते हुए बोले, नहीं मुझे नहीं याद, मगर तुम्हारी नज़र में मैं आज अछूत हूँ, मल्लेच हूँ। संध्या आंसू पहुंचकर बोली, सिर्फ मेरी ही नज़र में नहीं, सबकी नज़र में, और आज से नहीं, उस दिन से जब सबके मना करने पर भी तुम विलायत चले गए थे। अरुण, मगर मैंने सोचा था। क्या सोचा था वह कह नहीं पाया। एक पल चुप रहकर बोला, शायद मैं अब इस घर में दोबारा ना आऊं, मगर तुम मुझसे घृणा मत करना संध्या, मैंने कभी कोई घृणित काम नहीं किया। संध्या, तुम्हें क्या भूख प्यास नहीं लगी अरुण दा? तुम क्या यूं ही खड़े खड़े मुझसे लड़ते रहोगे? नहीं, मैं झगड़ा नहीं करूंगा। जो घृणा करता है उसके सामने खड़ा होकर विवाद कैसा? इतना छोटा मैं नहीं हूँ। यह कहकर धीरे धीरे चलता हुआ अरुण बाहर चला गया और संध्या मूरत की तरह उसकी देखती रही।
माँ बाहर आकर खुश होते हुए बोली, शायद अब वह कभी ना आए। संध्या चौंक कर बोली, हाँ। माँ, बेकार में छू दिया, जा कपड़े बदल ले। संध्या ने माँ की ओर देखकर पूछा, कपड़े कपड़े तक बदलने पड़ेंगे? उसके उदास चेहरे के भीतर की तस्वीर माँ को दिखाई नहीं दी। वो चकित होकर बोली, और नहीं तो क्या, ईसाई है ना? अगर कोई विधवा होती तो इसी को लेकर झमेला खड़ा कर देती। उस दिन रासू मौसी को ही देखो। हाँ, मैं उनकी बड़ाई कर रही हूँ। विचार आचार उनसे सीखने चाहिए। उस नीची जाति की लड़की ने छुआ या नहीं पता नहीं, मगर पोती को असमय नहलाने के बाद ही घर में घुसने दिया। संध्या बोली, ठीक है माँ, मैं जा रही हूँ। माँ शायद गर्दन हिला हिलाकर ब्राह्मण रीति रिवाज के और उपदेश देने वाली थी, मगर पीछे से आवाज आई, जग्गो घर में हो क्या? गोलक चटर्जी बिल्कुल ही बरामदे के बीचों बीच पहुंच चुके थे। जगदारती पीछे मुड़कर बोली, ओ माँ, चटर्जी मामा, धन्य भाग मेरे। मगर उस दिन की रासू मौसी और अपनी बेटी के बीच की घटना याद करके उनका चेहरा सूख गया। संध्या खड़ी हो चुकी थी। गोलक माँ की बात का उत्तर दिए बिना बेटी से हंसते हुए बोले, और मेरी ये संध्या पोती कैसी है? बड़ी दुर्बल दिख रही है, क्या हुआ? संध्या, कुछ नहीं, मैं अच्छी हूँ दादाजी। जगदारती रूखे चेहरे पर हंसी लाकर बोली, हाँ हाँ ठीक है, महीना होने को आया मामा, रोज बीमार रोज बुखार, आज भी साबूदाना ही खाया है। गोलक, अच्छा, मगर बीमार तो होगी ही बेटी, कहाँ आज गोद में बच्चे होने चाहिए और तुम हो कि बेचारी को लटका दिया। विवाह कब करोगी, उम्र भी तो। जगद्धारती उम्र की बात दबाते हुए बोली, क्या करूं मामा, मैं अकेली औरत क्या क्या संभालूं, तुम्हारे दामाद तो ध्यान ही नहीं देते, डॉक्टरी के पीछे ही पागल है। अपने को धिक्कारती हूँ मामा, मन करता है सब कुछ छोड़कर अपनी सास के पास काशी भाग जाऊं, उसके बाद जिसके भाग्य में जो है होता रहे। कहते कहते उसकी आवाज़ भर आई, और वह पागल क्या कर रहा है? जगद्धारती, पागल भी हो जाए तो अच्छा, घर में बंद कर दूं, दो बार सब कुछ खाक कर दिया, कहकर आंचल से आंखें पहुंची। गोलक सहानुभूति के स्वर में बोले, हाँ हाँ, मैं भी बहुत कुछ सुनता रहता हूँ, मगर तुम लोगों ने भी तो कसम खा रखी है कि स्वयं कार्तिक नहीं आएंगे तो बेटी का विवाह नहीं करोगे। हमारी भांजी कुलीन घर में यूं ही ऐसा कैसे हो सकता है? बहुत हो गया बेटी, सुना है ना तूने, उन दिनों में कितने कुलीन ब्राह्मणों को गंगा यात्रा करके भी कुल की रक्षा करनी पड़ती है। हे मधुसूदन, तुम ही तो सत्य हो। जगद्धारती ने नाराज होते हुए कहा, तुमसे किसने कहा मामा कि मेरा जमाई जब तक मोर पर बैठकर नहीं आएगा मैं बेटी का विवाह नहीं करूंगी। बेटी पहले आई या कुल? मेरे वंश में कभी शूद्र के घर पैर भी नहीं धोए और मैं कार्तिक चाहूंगी, छोटे घर में नहीं जाऊंगी, यही मेरा प्रण है। लड़की को डुबाकर मारना पड़ा तो भी मंजूर है।
गोलक खुश होते हुए बोले, यह हुई ना बात, ठीक है मैं देखता हूँ। संध्या शर्म से सिर झुकाए खड़ी थी। गोलक उसे देखते हुए हंसते हुए रहस्यपूर्ण अंदाज में बोले, जब कार्तिक नहीं चाहिए जग्गो तो अपनी बेटी को मुझे ही दे दे। रिश्तेदारी में भी कोई चक्कर नहीं रहेगी और राजरानी बनकर रहेगी मेरे पास। तू क्या कहती है पोती, पसंद है? कोई और समय होता तो संध्या इस मजाक में जरूर योगदान करती, मगर अरुण से लेकर पिता का प्रसंग उठने तक संध्या क्रोध, लज्जा और दुख में जल रही थी। उसने चेहरा उठाकर कठोरता से उत्तर दिया, पसंद क्यों नहीं दादाजी, रस्सी की खाट पर बैठकर आ जाना, मैं माला लिए तैयार मिलूंगी। यह कहकर वह तेजी से चली गई। वह बहुत गुस्से में गई है, यह तो स्पष्ट था। बेकार की मजाक की इस लांछना से पहले तो गोलक अवाक रह गए, उसके बाद हा हा करके झूठी हंसी हंसकर बोले, लड़की नहीं जैसे विलायती पलटन है, यही तो है दादा और पोती का संबंध, कह सकती है। मगर उस दिन रासू से सुना कि इसने जो मुंह में आया वही कहा, माँ बाप तक को नहीं छोड़ा। शुरू में जगधारती इसी बात से डरी थी, मगर बीच में उन्होंने सोचा कि मजाक में ही वह बात हल हो जाएगी और शायद टल भी जाती, मगर इस लड़की ने बेकार में उकसाकर सांप को बिल से बाहर बुला ली। बेटी पर उनके गुस्से का अंत नहीं रहा, मगर ऊपर से बड़े अनुनयपूर्वक बोली, नहीं मामा। संध्या ने वह सब नहीं कहा, मौसी तिल का ताल बना देती है, यह तो तुम जानते ही। गोलक बोले, जानता हूँ, मगर मेरे सामने तो ऐसा नहीं करती। मैं भी वहीं खड़ी थी मामा, जगधारती बोली। गोलक, यह तो और अच्छी बात है, तू उसे डांट नहीं सकती थी। हंसी देखकर जगधारती को थोड़ा बल मिला। गुस्से से बोली, डांटना? तुम देखना मामा, मैं उसकी कैसी दुर्गति करती हूँ। रहने दे, क्या दुर्गति करनी, विवाह होगा, परिवार का बोझ कंधों पर आएगा, खुद सुधर जाएगी, फिर भी थोड़ा डांट दिया कर, समय बहुत खराब है। अरुण आता है अब भी? अरुण नहीं तो? डर के मारे जगदारती ने झूठ कह दिया। बोला, अच्छा है, उस छोकरे को आने मत देना, बहुत कुछ सुनता हूँ ना। बचपन से ही संध्या अरुण को भैया बुलाती थी। उसके बुलाए जाने से पहले दोनों में अच्छी मित्रता और सौहार्द था, मगर वह ब्राह्मण वंश के इतनी नीची सीढ़ी पर था कि यह स्नेह कभी किसी कारण से किसी और रूप में रूपांतरित हो सकता है, यह संशय कभी भी सपने में भी माँ के मन में नहीं था। मगर कुछ दिनों से संध्या के व्यवहार में उसकी बातचीत में ऐसी तीव्र ज्वाला प्रकाशित हो रही थी कि बंद आंखों से भी सब दिखने लगा। मगर अंत तक यह चीज इतनी असंभव है कि इस विषय को लेकर परेशान होने की जरूरत माँ को महसूस नहीं हुई। मगर उसी बात का स्पष्ट इशारा दूसरे के मुंह से सुनकर उनका धैर्य खो गया। तीखी आवाज में बोली, सुनो तो बहुत कुछ सुनने में आता है मामा, मगर मेरी बेटी को लेकर लोगों के सिर में दर्द क्यों है?
गोलक ने धीरे से हंसकर कहा, यह ठीक है बेटी, मगर समय रहते सावधान ना होने पर लोगों का मुंह बंद भी नहीं किया जा सकता। जगद्धात्री इस बात का जवाब देने ही वाली थी कि अचानक अपनी बेटी को देखकर डर, विस्मय और क्रोध से चुप हो गई। संध्या तालाब में नहाकर घर के भीतर जा रही थी। उसके कपड़े भीगे हुए थे, सिर के बालों से पानी टपक रहा था, उसे पहुंचने का अवकाश नहीं था। इस हालत में पास से होती हुई वह तेजी से अपने कमरे में चली गई। गोलक, अरे तू तो कह रही थी कि इसे बुखार है जग्गू, शाम कर नहाकर आई है। जगद्धात्री ने बस इतना कहा, क्या पता मामा, मगर मन ही मन वह समझ गई कि अरुण का अपमान करने का बदला ले रही है वह। गोलक, ऐसा करेगी तो यह जाती हो जाएगी, हो भी जाए तो मैं क्या करूं, मेरे बस में तो नहीं है कुछ। गोलक समझ गया, अच्छा मैं पूछता हूँ इस घर का मालिक कौन है, तू जमाई या तेरी बेटी? जगद्धात्री, सब मालिक हैं। तो ठीक है, उन्हें कह देना हमारे मोहल्ले में नीची जाति को ना रखे, अगर तूने कुछ नहीं किया तो मुझे कुछ करना पड़ेगा। हे मधुसूदन, तेरा ही आसरा। उत्तर में जगद्धात्री ने गुस्से से पुकारा, संध्या यहाँ। शायद संध्या कमरे में सिर पहुंच रही थी। बाहर झांक कर बोली, क्यों माँ? माँ बोली, उस नीची जाति की औरत को भगाएगी या कल नहाने से पहले मुझे झाड़ू लेकर भगाना होगा? संध्या, दुखी अनाथ दो औरतों को झाड़ू से मारना कोई कठिन काम नहीं है माँ, मगर उन्होंने किसी का कोई नुकसान किया है क्या? जवाब गोलक ने दिया, नुकसान तो करते ही हैं। परसों मैं टहलने निकला था तो देखा रास्ते पर खड़ी होकर बकरी को कुछ खिला रही है। छिटक छिटक कर रास्ते पर वह खाना गिर रहा था। कहकर वो जगद्धात्री की ओर देखने लगे। जगद्धात्री ने समर्थन करते हुए कहा, वो तो गिरना ही था मामा। गोलक, इसलिए तो कह रहा हूँ, अनजाने में सांप का जहर खाया जा सकता है, मगर जानबूझकर तो नहीं खा सकते ना। संध्या के प्रति फिर हंसकर बोले, तुम अभी छोटी हो, तुम रात को भी नहा सकती हो, पर मैं नहीं। संध्या अपने भीतर का गुस्सा दबाकर बोली, जानती हूँ दादाजी, मगर पिताजी ने उन्हें रहने के लिए जगह दी है, अब उनका कहीं और बंदोबस्त ना होने तक उनका अपमान नहीं कर सकती। अपनी बेटी के मुंह से मान अपमान की बात सुनकर गुस्से से माँ के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकला। मगर गोलक बोले, अच्छी बात है, मगर जगह की क्या कमी है संध्या? अरुण के घर के पीछे तो बहुत जगह पड़ी है, उसे ही कह दो इन्हें आश्रय देने के लिए। नीची जाति है तो क्या हुआ, है तो हिंदू, इससे उसकी जाति खराब ना होगी। यह कहकर जगद्धात्री की ओर देखकर मुस्कुराने लगे। जगद्धात्री खुश होने के बजाय अरुण के विषय में कहीं उनकी बेटी कुछ उल्टा सीधा ना कह दे, इससे डर गई। वही हुआ। संध्या की आवाज में परिहास की तरलता छलक उठी, मगर उसकी बात सुनने में बहुत तीव्र और कठोर थी। बोली, खराब हो भी जाए तो क्या, जो जाति मानता ही नहीं उसे क्या फर्क पड़ता है।
गोलक ने हंसने की कोशिश की, मगर उनका चेहरा काला पड़ गया। तो तुमसे उसकी यह सब बातें होती हैं? संध्या खिलखिलाकर हंसते हुए बोली, हाय हाय दादाजी, वह तो आप लोगों को कुछ नहीं समझता, कुत्ते बिल्लियों में शामिल करता है मुझे। यह कहकर किसी वाद विवाद का इंतजार किए बिना पल भर में ही वहां से चली गई। जगद्धात्री से और सहन नहीं हुआ, धमकाते हुए बोली, अभागी, पराये लड़के पर झूठा आरोप लगाती है, उसे कौन नहीं जानता, उसने कभी ऐसी बात नहीं कही। मैं गंगा के पानी में खड़ी होकर यह बात कह सकती हूँ। कमरे में से कोई उत्तर नहीं आया। गोलक, जग्गो, आजकल के बच्चे सब ऐसे ही हैं। तो ठीक है, मैं कुत्ता बिल्ली ही सही, मगर मुझे एक बात और कह देता हूँ, आज बेटी के विवाह में और देर मत कर, जहाँ भी हो अब इसका विवाह करके पाप चुका दे। तुम ही देखो दो ना मामा, मैं और कुछ नहीं कह सकती। गोलक सिर हिलाते हुए बोले, ठीक है, मगर क्या है बेटी, इसका दूर कहीं विवाह करवा कर तू रह नहीं पाएगी, रो रो कर मर जाएगी। हमारे घरों में तो लड़कों की उम्र देखी नहीं जाती, बस आस पास ही कहीं हो जाए, दोनों समय देख तो पाएगी, इससे बड़ा और कोई सुख नहीं। कहाँ मिलेगी इतनी सुविधा मामा, तो घर जमाई। गोलक ने बात पूरी नहीं होने दी, बोले, छी छी, ऐसी बात मुंह पर भी मत लाना जग्गो, घर जमाई रखने का समय नहीं है, अब बहुत निंदा होती है, और अगर कोई गांव गंवार गोविंद घर ले भी आई तो गांजा शराब में ही सब उड़ा देगा। मैं कहता हूँ अपने बारे में ही सोच कर देख। इस बात का अर्थ समझकर जगद्धात्री उत्तेजित होकर बोली, हमेशा से देखती आई हूँ मामा, इसी से तो जलती आई हूँ। गोलक मुस्कुराकर बोले, तो तू ही बता, बिना कुछ काम किए बैठे बिठाए सब कुछ मिल रहा है तो ऐसा ही होगा। यह बात क्या तेरी जैसी बुद्धिमती समझ नहीं सकती? सब समझती हूँ, अंदर ही अंदर सब समझती हूँ, मगर मैं औरत जात, कहीं कोई किनारा भी तो नहीं दिखाई देता। गोलक ने आश्वासन देते हुए कहा, सब मिलेगा, जल्दी क्या है, मैं थोड़ा सोचता हूँ, मगर आज चलता हूँ, शाम हो गई। मामा थोड़ी देर बैठोगे नहीं, खड़े ही हो? नहीं बेटी, शाम की पूजा का समय बीत जाएगा, आज देर नहीं करूँगा, कहकर वह धीरे धीरे बाहर चले गए। प्रिया मुखर्जी सुबह सुबह अपनी प्रैक्टिस में व्यस्त थे। कांख में होम्योपैथी की एक पुस्तक दबी हुई थी, हाथ में तौलिया और दवा का बक्सा, और उनके पीछे पीछे एक कड़ी की विधवा पत्नी मिन्नतें करती हुई कह रही थी, बाबूजी आप दया नहीं करेंगे तो हमारा क्या होगा। प्रिया के पास पीछे मुड़कर बात करने का समय नहीं था। उन्होंने अपना बायां हाथ पीछे की ओर हिलाते हुए कहा, नहीं नहीं, मैं तुम लोगों को नहीं रख सकता, तुम लोग बच्चा हो, क्यों तूने बकरी का फैन खिलाया? वह विस्मित होकर बोली, सभी की तो बकरियां फैन खाती हैं बाबूजी। अब प्रिया ज़्यादा गुस्सा हो गए, फिर झूठ बोल रही है, किसी की भी बकरी फैन नहीं खाती, घास खाती है। वह बोली, घास खाती है, पत्ते खाती है और फैन भी खाती है बाबूजी। प्रिय पहले की तरह हाथ हिलाकर बोली, नहीं नहीं, मैं तुम्हें नहीं रख सकता, आज ही चली जा। गोलक चटर्जी कह गया है, ब्राह्मणों के मोहल्ले में तूने बकरी को फैन खिलाया, अब तुझ पर दया नहीं आ रही। वह अंतिम बार मिन्नत करते हुए बोली, तू क्या वह फैन में फेंक दूं बाबूजी?
प्रिया ने बिना किसी संकोच से कहा, हाँ फेंक दे, तुम्हारे पास अगर गाय होती तो उसे खिलाती, कोई दोष नहीं था, मगर यह तो भयानक बात है, आज ही चली जा, समझी? अब देर हो गई, सल्फर देने का समय हो गया, कहकर वो तेजी से जाने लगे। पीछे से एक कड़ी की पत्नी करुण स्वर में बोली, बाबूजी, कल से लड़की के पेट में अन्न का एक दाना नहीं पड़ा। प्रिया उसी पल घूमकर खड़ा हो गया, पूछा, क्यों, पेट में मरोड़ा या उल्टी जैसा लग रहा है? एक कड़ी की पत्नी ने सिर हिलाया, तो क्या पेट फूल गया या भूख नहीं लगती? भूख तो लगती है बाबूजी। ओ तो यह बात है, यह भी बहुत बड़ी बीमारी है। नेट्रम, आयोडम और भी बहुत सी दवाइयाँ। इतनी देर से क्यों नहीं बताया? जांच करके खुराक खुला देता, चल देखता हूँ। दवा नहीं चाहिए बाबूजी, थोड़े चावल मिल जाते तो लड़की को उबाल कर दे देती। एक पल के लिए चकित रहकर प्रिया गुस्से से जलते हुए बोले, दवा नहीं चावल चाहिए, दूर हो मेरे सामने से, छोटी जाती। वह शर्मिंदा होकर जाने लगी। प्रिया ने फिर धमकाते हुए कहा, खाने को नहीं है तो संध्या को जाकर बोल। उसने चुपचाप प्रिया की ओर देखा। प्रिया बोले, मालकिन के पास जाकर मत मरना, घाट के पास खड़ी रह, दीदी आए तो कहना मेरी दवा के बक्से में एक अठन्नी पड़ी है, तुझे दे दे, मगर खबरदार बीमार पड़ी तो किसी और को बुलाया, तब तो विपिन के पास कौन है, त्रिलोक? अरे षष्ठी चरण, घर में सब ठीक तो है? एक कड़ी की पत्नी धीरे धीरे वहां से चली गई। त्रिलोक और षष्ठी चरण सुप्रभात कहकर बोले, जी आपके आशीर्वाद से सब ठीक है। शाम का अंधेरा धीरे धीरे गाढ़ा हो रहा था, मगर अब तक बत्ती भी नहीं जलाई गई। अरुण अपने कमरे में मेज पर दोनों पैर रखकर सामने दरवाजे को एकटक देख रहा था। उसकी गोद में एक खुली हुई पुस्तक थी, मगर ध्यान देने पर पता चला कि शाम होने के कारण पढ़ाई बंद है, ऐसा नहीं, और अभी तक पुस्तक भी उसी हालत में थी। असल में उस दिन से वह काम पर भी नहीं गया था, घर के बाहर भी नहीं गया। पिछले कुछ दिनों से उसे बार बार एक ही बात याद आ रही थी कि वह सबके लिए अछूत है। घृणा और अपवित्रता इतनी ज़्यादा हो गई कि उसके छूने भर से किसी को मुंह का पान फेंक देने की जरूरत पड़ी। अचानक उसकी सोच में बाधा हुई। द्वार पर किसी की आहट सुनकर वह सतर्क हुआ। कौन है वहां? मैं हूं संध्या, कहकर दरवाजा खोलकर संध्या चौखट पकड़कर खड़ी हो गई। अरुण ने जल्दी से अपने पैर मेज पर से उतारे और आश्चर्य से पूछा, तुम यहाँ इस समय कमरे में आकर बैठो। नहीं, बैठने का समय नहीं है, मैं तालाब में नहाने आई थी, छिपकर तुम्हारे पास आई हूँ, हमारा मान रखोगे अरुण दा? अरुण और ज़्यादा विस्मय से बोला, मान तुम्हारा? अवश्य संध्या, मैं जानती थी तुम मना नहीं करोगे। कहकर पल भर के लिए संध्या चुप हो गई। फिर बोली, पिताजी ने बताया कि तुम कई दिनों से काम पर नहीं गए, घर से बाहर भी नहीं निकले, क्यों? मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। संध्या, यह कोई आश्चर्यजनक बात नहीं, मगर बात यह नहीं, अगर ऐसा होता तो पिताजी सबसे पहले यही बात बताते। अरुण चुप रहा। थोड़ी देर चुप रहकर संध्या फिर बोली, कारण मैं जानती हूँ अरुण दा, मगर तुम हमारे घर अब कभी मत आना।
नहीं, सिर्फ तुम्हारे घर ही नहीं, मैं इस गांव को ही छोड़कर कहीं जा रहा हूँ, जहाँ बिना किसी दोष के किसी व्यक्ति को इतना हीन, इतनी लांछना सहनी पड़ती है। मैं यही सोच रहा हूँ। क्या अपना जन्म स्थान छोड़कर चले जाओगे? अरुण, जन्मभूमि ने ही मुझे त्याग दिया संध्या। आज तुम्हारे निकट भी मैं इतना अपवित्र हो गया कि तुम्हें मुंह का फान फेंक देना पड़ा। इतनी घृणा सहने के बाद भी तुम मुझे इस गांव में रहने के लिए कहती हो। संध्या सिर झुकाए निरुत्तर खड़ी रही। अरुण बोला, आचार के नाम पर तुम जो अन्याय करते हो वह शायद तुम्हें स्पर्श नहीं करता, मगर जहाँ करता है वहाँ इंसान के हाथों इंसान का अपमान एक व्यक्ति को इतनी पीड़ा देता है, यह बात मुझे एक दिन अनुभव करनी पड़ेगी, सोचा नहीं था सपने में भी। थोड़ी देर मौन रहने के पश्चात संध्या बोली, मगर यह अपमान तुमने खुद ही नहीं करवाया अरुणदा। अरुण, क्या पता, मगर संध्या क्या किसी उपाय से इसका प्रायश्चित हो सकता है? संध्या, हो सकता है, मगर अब तक आत्मसम्मान खोने के डर से तुम वह करने को तैयार नहीं हुए, और आज अगर खुद ही उसे विसर्जित कर दो तो मैं कहती हूँ अरुण, तुम चाहे जो करो मगर यहाँ मत रहो। अरुण, मगर तुम्हारी घृणा, घृणा तो मुझे वहाँ भी टिकने नहीं देगी, मगर इससे तुम्हें कितना नुकसान होगा? अरुण, संध्या तुम यह बात कैसे कह पाई? संध्या, तुमने मेरी लज्जा, मेरे संकोच के आवरण को नहीं रहने दिया अरुणदा। इशारे से तुम्हें कितनी बार बताया ऐसा नहीं हो सकता, फिर भी तुम्हारी भीख किसी भी तरह समाप्त नहीं होना चाहती। पिताजी तैयार हो सकते हैं, माँ भी भूल सकती है, मगर मैं भूल नहीं सकती कि मैं कितने बड़े ब्राह्मण की बेटी हूँ। अरुण विस्मय से बोला, और मैं? संध्या, तुम भी मेरी ही जाति के ही हो, मगर फिर भी बाघ और बिल्ली एक तो नहीं हो सकते अरुणदा। संध्या फिर बोली, तुम जहाँ भी जाओ अरुणदा, मुझे भूल नहीं पाओगे। बहुत सालों तक तुम्हें याद रहेगा कि तुम्हारा इतना अपमान और किसी ने कभी नहीं किया। अरुण ने चेहरा ऊपर उठाकर कहा, तुम क्यों आई हो, अभी तक बताया नहीं। एक पल चुप रहकर बोली, धरती पर आश्चर्य की कमी नहीं, फिर मेरा मान रखने वाला तुम्हारे सिवा इस धरती पर दूसरा कोई व्यक्ति नहीं। तुम पर विश्वास है अरुणदा। अरुण चुपचाप देखता रहा। संध्या बोली, एक कड़ी की विधवा और उसकी बेटी को एक कड़ी के पिता ने घर से निकाल दिया, मगर मेरे पिता उन्हें यहाँ ले आए, मैंने उन्हें आश्रय दिया है। कहाँ? हमारे पुराने ग्वाल घर में, मगर ब्राह्मणों के मोहल्ले में वह नहीं रह सकती। क्यों? संध्या, क्यों क्या नीची जाती है? वह हमारे तालाब से पीने का पानी लाती है, रास्ते के बीच में बकरी को फैन खिलाती है। गोलक दादाजी को पता चल गया। माँ ने प्रतिज्ञा की है कि कल सुबह उन्हें निकालकर स्नान करेगी। तुम्हें उन्हें आश्रय देना होगा अरुणदा, उनके पास कुछ नहीं है, बिल्कुल असहाय है। ठीक है, मगर कहाँ आश्रय दूँ? संध्या, यह नहीं जानती मैं, जहाँ भी हो, तुम्हारे सिवा मैं किसे कहूँ? अरुण कुछ सोचकर बोला, मेरा मालिक घर चला गया है, उसके कमरे में वह रह सकेगी और थोड़ी बहुत जगह बना दूंगा।
संध्या सिर उठाकर बात नहीं कर पाई, सिर्फ, सिर्फ गर्दन हिलाकर सम्मति दे दी। अरुण, तो फिर उन्हें भेज दो, माली के आने के बाद उनकी कहीं और व्यवस्था कर दूंगा। संध्या जवाब नहीं दे पाई, सिर झुकाकर शायद खुद को संभाल रही थी। फिर धीरे से बोली, अभी मेरे मुंह में पान नहीं है, नहाने आई थी, अभी तुम्हारी पद धूलि ले सकती हूँ। यह कहकर उसने दंडवत होकर प्रणाम किया और पल भर में अदृश्य हो गई। अरुण ने उसे पुकारने या कुछ पूछने की कोशिश नहीं की, बस उस ओर देखकर चुपचाप बैठा रहा। शायद उस बात को दो तीन दिन हुए होंगे। जगद्धात्री अपने तालाब से नहाकर लौट रही थी। पथ पर रासमणि से मुलाकात हो गई। उनका पूरा चेहरा उत्तेजना और आग्रह की बहुलता के कारण रोने जैसा हो रहा था। पास आकर रोनी आवाज में बोली, जग्गो मेरी बेटी, तेरी उस पागल बेटी ने ऐसी तपस्या की थी, मैंने तो सपने में नहीं सोचा था। जगद्धात्री को कुछ भी समझ नहीं आया, मगर उनके मुंह से बेटी का नाम सुनकर डर गई। व्याकुल होकर पूछा, क्या हुआ मौसी, क्या किया संध्या ने? रासमणि, जो किया तो वैसे इस धरती पर कोई दूसरी लड़की ने ना किया है। जा जा, भीगे कपड़ों और भीगे सर से गिरिधर को जाकर दंडवत प्रणाम कर, पंचानन और विशालाक्षी के यहाँ भोग भेज। मगर मुझे तो बेटी इष्ट कवच पहनने के लिए एक पतली सोने की चैन देनी पड़ेगी तुझे, यह मैं पहले से ही बता रही हूँ। क्यों, क्या हुआ मौसी, खुलकर नहीं कहोगी तो कैसे समझूंगी? रासमणि हंसते हुए बोली, खुलकर तो बताना पड़ेगा तो बताती हूँ। तुम माँ बेटी ने बहुत पुण्य किया था, नहीं तो ऐसा कभी नहीं होता। सोच सोच कर परेशान थी कि बेटी का विवाह कैसे करी। अब जा जा राजा की सास बनने के लिए तैयार हो जा। सुनकर तो जगद्धात्री की आंखें फटी की फटी रह गईं। रासमणि ने प्यार से कहा, तेरा दोष नहीं जग्गो, सुनकर मैं भी इसी तरह अवाक रह गई थी, लग रहा था जैसे सपना देख रही हूँ। जगद्धात्री बोली, खुलकर बताओ ना मौसी, क्या हुआ, मैं व्याकुल हुई जा रही हूँ। तब रासमणि ने जगद्धात्री का बायां बाजू अपने हाथ में पकड़ा और कान के पास मुंह ले जाकर फुसफुसाकर बोली, अभी बात छिपा कर रखना बेटा, खुश होकर सभी को मत बताना, रिश्ता टूटने का डर रहता है। मेरे सिवा चटर्जी भैया किसी और पर विश्वास जो नहीं करते, इसलिए सुबह सुबह मुझे बुलवा कर कहा, दीदी जगद्धात्री को खबर दे आओ, उसे बेटी की चिंता में और घुलने की जरूरत नहीं, मेरे हाथ में सौंप कर राजा की सास बनकर पैर पर पैर रखकर बैठ जाए। मैंने बहुत सोचा कि मेरी वैकुंठपुरी में भी तो सूनी पड़ी है, लड़का भी नहीं पल रहा है, एक पंथ दो काम हो जाएंगे, एक ब्राह्मण के कुल की रक्षा भी हो जाएगी और गांव की लड़की गांव में रह जाएगी, उनका भी तो अभी अभी। मगर राजा की होने वाली सास की ओर देखकर वे अपनी बात पूरी नहीं कर पाई। सुनते सुनते जगद्धात्री पत्थर की तरह कठोर हो गई थी। रासमणि बेचैन होकर बोली, अरे क्या हुआ री जग्गो? जगद्धात्री ने खुद को संभाल कर कहा, मौसी गोकुल मामा मजाक कर रहे होंगे। मजाक की क्या बात है, इतनी उम्र बीत गई, क्या मैं मजाक नहीं समझती? फिर भाई बहन में मजाक कैसा?
जगद्धात्री, मजाक ही तो है मौसी, यह कैसे हो सकता है? यह सच है बेटी, शुरू में तो मुझे भी यही लगा था लगा था शायद सपना देख रही हूँ, मगर फिर समझ आया नहीं जागी हुई हूँ। लड़की का भाग्य तो देख, नहीं तो ब्राह्मण के घर की बेटी की किस्मत में ऐसा पहले कभी सुना या देखा है? मैं आशीर्वाद देती हूँ कि सदा सुहागन रहे, मगर मैंने जो कहा वह आज ही कर दे बेटी, और बात कभी अभी फैलनी नहीं चाहिए, पहले चुपचाप मंगनी हो जाए। जगद्धात्री गूँगी बनी खड़ी रही। रासमणी, इस अघन माह के बाद एक साल तक विवाह नहीं हो सकता। मेरे चटर्जी भैया की इच्छा कहकर व्यंगात्मक हंसी हंसकर बोली, और होगा भी क्यों नहीं बोल, लड़की तो बिल्कुल लक्ष्मी की मूरत है, देखकर ऋषि का मन भी डोल जाए, फिर गोलक चटर्जी। जा बेटी जा, भीगे कपड़े में खड़ी मत रह, मैं भी चलती हूँ, दोपहर हो गई, शाम को फिर आऊंगी, बहुत सी बातें करनी है। यह कहकर और समय नष्ट किए बिना वह चली गई। जगद्धात्री पैरों को घसीटती हुई घर पहुंची और पूजा घर के बरामदे पर पानी का कलश रखकर भीगे कपड़ों में ही वहीं बैठ गई। उसकी आंखें आंसुओं से भर गई। उसकी एकमात्र संतान है ये, उनकी प्यारी संध्या, रूप और गुण में लक्ष्मी की मूरत, और उस मूरत को विसर्जित करने का आह्वान आया गोलक चटर्जी के नर्क कुंड में, जो गोलक उनकी बेटी के नाना जी से भी उम्र में बड़ा है। उसके हाथ में सौंपने से तो उसकी मृत्यु ज़्यादा अच्छी है। यह बात आग की तरह उसके हृदय में धधकने लगी, मगर मुंह से नहीं कह नहीं पाई। वह खुद भी ब्राह्मण की बेटी है। समाज और परिवार में यह कोई विचित्र बात नहीं है। इससे भी बहुत बड़ी बड़ी दुर्गति उन्होंने अपनी आंखों से देखा है। इसलिए अपनी बेटी के विषय में सोचकर अंतर धू धू कर जल रहा था। फिर भी इसे असंभव मानकर इस आग को बुझाने के लिए उन्हें एक बूंद पानी कहीं भी नहीं मिला। अकेली बैठकर चुपचाप आंसू पोंछने और उन्हें लगने लगा जैसे भविष्य में ये बात सच होने वाली है। हो सकता है उस कुत्सित व्यक्ति की वासना को बाधा देने के लिए उनके पास कोई उपाय ना हो। उस दिन जो बातें उसने कही थी घूम फिरकर वही बात याद आने लगी। उन बातों में इतनी गंदगी छिपी थी, यह किसे पता था। तभी अचानक सदर दरवाजे से एक पत्र पढ़ती हुई संध्या ने प्रवेश किया। शायद पढ़ना समाप्त नहीं हुआ था। किसी और देखे बिना ही पुकारा, माँ, ओ माँ। जगद्धात्री आंसू पोंछते हुए उत्तर दी, हाँ बेटी। उनकी भर्राई आवाज सुनकर संध्या ने चेहरा उठाया, क्या हुआ माँ? बेटी की तीखी नजरों से कुछ भी छिपा नहीं रहता, फिर भी मुंह छिपाकर बोली, कुछ नहीं बेटा, क्या हुआ? संध्या और पास आई और बोली, माँ, पिताजी ने फिर कोई गड़बड़ की है? नहीं। बेटी को विश्वास नहीं हुआ, फिर भी माँ के पास बैठ करके बोली, माँ उन्हें पागल समझकर भुला दो ना उनके सब अपराध। सब तो उन्हें पागल ही समझते हैं। जगद्धात्री बोली, वह सोच सकते हैं, इसमें कोई नुकसान नहीं, मगर मेरी तरह तो किसी और को थोड़े ही नुकसान भुगतना पड़ता है। क्या भुगतना पड़ रहा है उनके लिए, किसे क्या कष्ट सहना पड़ रहा है, यह उसे समझ नहीं आया, आज भी नहीं समझी। इसलिए अपने निर्ही निर्विरोधी दूसरों के दुख में दुखी रहने के लिए पिता के दुख से उसका हृदय स्नेह और वेदना से भर आए। अगर मेरे बस में होता माँ तो मैं पिताजी को लेकर जंगल चली जाती। जगद्धात्री ने अपनी बेटी की ठोड़ी पकड़कर कहा, वारी जाऊं, मगर मैं तो जैसे तेरी सतेली में हूँ, तेरा तो सारा स्नेह अपने पिता से है। क्यों मैं तुमसे भी तो प्यार करती हूँ माँ, मगर उनके लिए तो तेरे प्राण तड़पते हैं ना। संध्या ने नाराज होते हुए कहा, जाओ माँ, मजाक मत करो, बीमारी तो एक दिन में ठीक नहीं हो जाती, मैं पहले से बहुत अच्छी हूँ और मैं अभी ठीक रहूँगी। अच्छा, एक कोड़ी की पत्ती चली गई? कब गई? पता नहीं, शायद सुबह होते ही चली गई, संध्या ने कहा। उसकी बनावटी उदासीनता माँ को चकमा न दे सकी। उन्होंने पूछा, कहाँ गई है, तुझे पता है? संध्या ने लापरवाही से कहा, शायद अरुण दा के पिछले बागीचे में, उसके मालिक का जो टूटा सा कमरा था शायद उसी में। अरुण के पास किसने भेजा? तूने? मैं अरुण दा के पास क्यों भेजूंगी माँ, मैंने किसी के पास नहीं भेजा। यह कहकर बेकार सा प्रसंग बदलकर हाथ में पकड़ा हुआ पत्र दिखाकर बोली, असली बात तो मैंने बताई ही नहीं माँ। मेरी सन्यासिनी दादी इस बार काशी से हमारे पास सचमुच आ रही हैं और वे तो कभी झूठ नहीं बोलेंगी ना माँ। इस बार शायद उनकी दया हुई है हम पर। जगद्धात्री ने उत्सुक होकर पूछा, माँ का पत्र है, कब आने के लिए कहा है? काशीवासी उनकी सास एक दिन के लिए भी काशी छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहती। इस बार जगद्धात्री ने बहुत मिन्नतें करते हुए लिखा था कि अपनी इकलौती पोती के विवाह में तो उन्हें आना ही होगा और उन्हें ही कन्यादान करना है। कन्यादान के लिए तो वे तैयार नहीं हुई, मगर विवाह में आने की सम्मति उन्होंने दे दी। अपने विवाह के विषय में पढ़कर संध्या शर्माते हुए बोली, तुम्हारा पत्र है, तुम ही पढ़ो माँ। कहकर माँ पत्र माँ के पास रखकर व्याकुल होकर बोली, यह क्या माँ, तुम अभी तक भीगे कपड़ों में हो? मैं दौड़ कर जाती हूँ, सूखे कपड़े ला देती हूँ। जगद्धात्री ने वह पत्र माथे से लगाया। बोली, बहू पर इतने सालों बाद दया आई माँ। कहकर वो भी उठकर पूजा घर की ओर जाने लगी कि तभी बड़े शोरगुल के साथ उनके पति ने प्रवेश किया। वह कह रहे थे, दो दिन नहीं गया, दो दिन नहीं देखा, बस इतने में ही, बस इतने में ही बीमारी इतनी बढ़ गई। पति के साथ जगद्धात्री की ज़्यादा बातचीत नहीं थी, मगर उनकी परेशानी और विशेष करके बारह बजे से पहले लौट आना उसे आश्चर्यचकित मालूम हुआ। उसने पूछा, किसको क्या हो गया? अरुण को। मैं जो डायग्नोज करूंगा, किसमें हिम्मत है कि उसे काटे? हाँ विपिन, बताए जरा इसका अर्थ क्या होता है? हाइपोकॉन्ड्रिया हुआ है उसे। कोई और समय होता तो जगद्धात्री चुपचाप चली जाती, मगर अरुण का नाम सुनकर परेशान हो गई। क्या हुआ अरुण को?
अभी तो बताया, विपिन नहीं समझेगा, फिर तुम फिर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करता है, सामान बांधा जा रहा है, घर बार सब बेच देगा। हरान कुंडू को बुलवाया, अच्छा हुआ मैं पहुंच गया। जहां ना जाऊं एक दिन नज़र ना रखूं तुरंत कोई अनहोनी घट जाती है। ऐसे में कैसे जीऊं? संध्या कहाँ चली गई? फटाफट मटीरिया मेडिकाना का ले आ बेटी, रेमेडी सिलेक्ट कर उसे खिलाता हूँ। आई पिताजी, कहती हुई एक मोटी सी पुस्तक हाथ में लिए संध्या आ गई। जगतधारती नाराज होते हुए बोली, तुम्हारे पैर पड़ती हूँ, खुलकर बताओ क्या हुआ अरुण को? मानसिक बीमारी, प्रिया बोली। आजकल के भीतर वह हरान कुंडू को सब कुछ बेचकर गांव छोड़कर जाना चाहता है। ऐसा नहीं हो सकता, यह सब नहीं होने दूंगा। संध्या उदास चेहरा लिए चुपचाप खड़ी रही। जगतधारती व्याकुल होकर बोली, घर द्वार बेचकर चला जाएगा अरुण? यह क्या पागल हो गया है क्या? प्रिया अपना हाथ उठाकर बोले, नहीं पागल नहीं है, मानसिक बीमारी है, इसकी दवा अलग है। विपिन होता तो वह यही कहता। जगतधारती ने कनखियों से एक बार बेटी की ओर देखा, फिर दृढ़तापूर्वक पति की बकवास को रोककर बोली, तुम्हारी बातें सुनने का समय नहीं मेरे पास। अरुण क्या गांव छोड़कर जाना चाहता है? प्रिय, चाहता है, पक्का हो चुका है, सिर्फ मैं जाकर। फिर मैं, अरुण कब जा रहा है? कब? आज भी जा सकता है, कल भी जा सकता है। सिर्फ हरान कुंडू। क्या हरान कुंडू सब कुछ खरीदेगा? जगतधारती ने पूछा। प्रिया, हाँ जरूर, वह तो यही चाहता है पानी की कीमत पर। क्या गांव में और कोई जानता है इस बात को? जगतधारती ने पूछा। कोई नहीं, कोई नहीं, सिर्फ एक व्यक्ति भी नहीं जानता, मैं ही भाग्य से। जगतधारती, तुम्हारे भाग्य के विषय में जानने की कोई इच्छा नहीं है। क्या तुम उसे एक बार बुलवा सकते हो? कहना तुम्हारी चाची ने अभी इसी समय बुलाया है। इतनी देर से संध्या चुप खड़ी सुन रही थी। अब उसने सिर उठाकर देखा, उसका चेहरा पीला पड़ गया था, उसके होठ कांप रहे थे। फिर भी दृढ़तापूर्वक कहा, क्यों माँ, क्यों तुम बार बार उसका अपमान करना चाहती हो? उन्होंने ऐसा क्या अपराध किया है? जगतधारती चौंकी, कौन किसका अपमान करना चाहता है संध्या? नहीं, तुम उसे इस घर में नहीं बुला सकती। जगतधारती, बुलाकर दो अच्छी बातें कहने में बुराई है क्या? संध्या, अच्छी हो या बुरी, वह रहे या ना रहे, जाए या घर बेचे, हमसे उसका क्या संबंध? जो तुम उससे कुछ कहोगी? तुम अगर उसे इस घर में बुलाओगी माँ, तुम्हारी कसम खाकर कहती हूँ, तालाब में डूबकर मर जाऊंगी। कहकर वह दौड़कर वहां से चली गई। माँ के उत्तर की प्रतीक्षा भी नहीं की। विस्मय से जगतधारती की आंखें फटी की फटी रह गई। प्रिया बाबू चीख कर बोले, ओ वह किताब तो देती जा, दोपहर हो गई, एक रेमेडी सिलेक्ट कर लेता हूँ संध्या। लौट कर संध्या ने यह पुस्तक पिता के पैरों के पास रखी और वापस चली गई। पिता वहीं बैठकर पुस्तक के पन्ने पलटने लगे। कुछ देर चुप रहने के बाद जगतधारती ने पति से कहा, तुमने क्या सोच रखा है, बेटी का विवाह नहीं करोगे? विवाह? विवाह तो जरूर करूंगा। कब? जब कुछ अनहोनी हो जाएगी तब। हम्म। जगतधारती एक पल चुप रहकर बोली, एक बार रसिकपुर क्यों नहीं जाते? प्रिया ने पुस्तक के एक पन्ने पर उंगली रखकर ऊपर देखा, बोले, रसिकपुर? किसे क्या हुआ? कोई खबर आई क्या? कब पता चला?
नहीं, जयराम मुखर्जी के पोते से रिश्ते की बात हुई थी, जाऊँ ना एक बार लड़का देखा। प्रिया, मगर कब जाऊँ? देखा तुमने, एक दिन ना रहो तो कितनी गड़बड़ हो जाती है। अरुण की ऐसी हालत है, फिर चटर्जी बाबू ने भी खबर भेजी है कि उनकी साली बहुत बीमार है। जगद्धात्री ने विस्मय से पूछा, ज्ञानदा बीमार है? क्या हुआ उसे? प्रिया बोले, अमल, खाने पीने की कमी से होने वाली बीमारी, उल्टी आने को रहती है, अरुण के वहां से लौटकर एक बूंद। जगद्धात्री, उन लोगों के पास दवा देने वालों की कमी नहीं, तुम्हारे पैर पड़ती हूँ, एक बार रसिकपुर जाओ, लड़का देखकर जैसी भी हो इस लड़की का विवाह करवा दो। पत्नी की भर्राई आवाज़ सुनकर शायद प्रिया बाबू जागे, बोले, मगर सुना है लड़का नशेड़ी है, सिर्फ नशा भांग। जगद्धात्री के धैर्य का बांध टूट गया, अचानक रो पड़ी, बोली, करने दो नशा, होने दो नशेड़ी, लड़की दो दिन तक सिंदूर तो लगा सकेगी। तुम क्या हो, तुम्हारे हाथ में अगर मेरे माता पिता अपनी बेटी सौंप सकते हैं तो तुम क्यों नहीं सौंप सकते? यह कहकर आंचल से आंसू पहुंचती हुई वो भीतर चली गई। प्रिया अवाक होकर देखते रहे। उसके बाद पुस्तक खोलकर एक गहरी सांस लेकर बोले, दो भयानक रोगी हैं, ऐसा करने पर क्या रेमेडी सिलेक्ट हो सकती है? कहकर फिर एक गहरी सांस छोड़कर पुस्तक को कांख में दबाकर बाहर चले गए।